वाट सब्सक्राइब अच्छे से सेशन में आपका स्वागत करती हूँ आज का सेशन है अमीन्स आज हम बुनियाद सीरीज के अंदर अपनी एंसी आटी लाइन बाइन जो है हम कवर करने वाले हैं फॉर वेरी ब्यूटिफल चाप्टर चाप्टर का नाम है अमीन्स एक बार आज मुझे चाच में कंफर्म कर दो मेरी आवाज आरी है ओडिबल विजिबल कर यॉर मी येस आरी आवाज आरी है येस तो आज ना मेरे को थोड़ा सा एक्चली सर्दी खासी हो गया है ठीक है तो माइंड मत कर डा दवाई लेकर अभी मेरी ना जस्ट एक लास खतम हुई मेरी वो जो बूस्टर वाला बैच है वो क्लास चल रही थी फिर अभी वो क्लास खतम हुई तो मैं ना सोचा कि एक बार केमिस से दवाई लेकर आती हूँ तो वो आने जाने में थोड़ा समय लग गया मेरे को ठीक है और दवाई खाई जाती नहीं फिर उसके तो तीन टुक है जब करें सोटेकुटर फिर लें वाले अलोलमें किर अगास है तने साथे यां — ल क्म पर इन चाप्टर के सवाल बन्हाँ नहीं तो लमुटर स स्वानितर संद बन्हार स्का कितने सारे स्वाल Squid तो super duper important है ही no doubt आज का session important है बट जो कल वाला session है वो ज़्यादा important है कल हमना bio molecules करने वाले हैं अब आप में से जितने भी बच्चे हैं जो neat में चाहे J-Mains में चाहे बोज में मलब हर paper में अगर तुम मचाना चाहते हो हर paper का तुम topper बनना चाहते हो एक अच्छी rank हासिल करना चाहते हो एक अच्छा score हासिल करना चाहते हो in whichever paper you want आपकी NCRT देखो अच्छी होनी चाहिए तो चलिए I think बिना किसी देरी के फटा-फट से start करते है D&F ब्लॉक आपके साथ मैंने पूरा schedule share कर दिया था मैंने आपके साथ पूरा schedule आज एक shots में share कर दिया था तो उसका screenshot ले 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 ना आज मैं सारी classes schedule भी करा दूँगी D&F ब्लॉक और coordination भी कराऊंगी मना नहीं कर रही हूँ जितना आपके NCRT में दे रखा है सब कराऊंगी बट एक दिब में एक ही session ले सकते है सेशन अटेंड करके देख लो तुम्हें फ्लेवर आजाएगा और गानिक chemistry का मजा आजाएगा पता चल जाएगा राजमा चावल का कौन सा तड़का होता है और सांबर वाली दाल का कौन सा तड़का होता है तो सारे तड़के हम आपको बता देते हैं मतलब सारे स्वाद आपको एक ही session में आ जाएगे तो जैनुरिली आप जो भी बच्चा जीरो से भी start कर रहा है इस बात की कोई गारेंटी निया कि पेपर अच्छा जाएगा और आप हमेशा वर्स्ट केस के लिए प्रिपार करो हो सकता है पेपर टाफ आजाए तो मलब आपके बेस तो क्लियर होने चाहिए तो चाहिए you are studying for NEET or you are studying for J-Mains or you are studying for boards और in case you are studying for your state board exam CBSE boards के लिए या फिर bit side के लिए किसी भी exam के लिए तयारी कर रहा हो अगर आपके exam का one of the syllabus है amines ठीक है तो ncrt जो हम आज पढ़ने वाले आपको बहुत help करेगी ठीक है फटाफचे session को like कर दो जिन बच्चों ने नहीं करा और जैसा कि आप जानते हो हम चाहते हैं कि ये channel सब बच्चों तक जाए आपके जितने भी whatsapp groups हैं जितने भी telegram groups में आप एक दूसरे के साथ associated हो इस channel को और इस session को definitely share करना तो जितना प्यार आपने अभी तक हमें दिया है इस channel को भी और खूब सारा प्यार देदना तो बस आप लास्ट शीर तुमसे मांग लेते हूं फिर session को start करूंगी pink color के high five is in the chat section बाइसाब pink color के high five is in the chat section उसके बाद हम session को start करते हैं एक बच्चे की demand पहले ही आगे मैं यह बताओ कि कितने अ अच्छा यह तो निशानसर वाली slide खुल नहीं यह तो physics की slide खुल गे pink color के हाथ साजने चाहिए in the chat section कितनी slide है we have a total of 52 slides आप 10 slide कम है छोटा chapter है नहीं तो 62 68 होती 11 से 20, 21 से 30, 31 से 40, 41 से 50, 51 से जो बच जाएगा वो भी कर लेंगे ठीके ना हाँ जी तो यह हो गए खुब सारे pink color के high five is in the chat section let us get started with the chapter amines series का नाम बुनियाद series ncrt का one shot है chapter आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो है amines सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ amines होता क्या है कहां से आए मालो अगर आपके पास ammonia अब यह चीज़ कभी तुमने गौर नहीं करी होगी मगर मैं तुम्हें बताऊंगी ammonia का spelling पते क्या होता है a double m o n i a ammonia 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 के एक hydrogen को हटा कर अगर आपने एक r group या aryle group लगा दिया यह कहल आता है a means a means में single m आता है ना की double m आता है ठीक है आगे देखो टू बायलोजिकली active compounds देखो यह चोटी-चोटी चीज़े आना आपको कोई teacher ऐसे emphasize करके नहीं पढ़ाता क्यूंकि हमें यह मानने की आदत है यह सब थोड़े ना पेपर में पूछा जाता है बट आजकर आप का pattern देखो वो कहीं से भी use वाला सवाल application वाले सवाल उठा के पूछते हैं तो मैंने पूरी NCRT आपके लिए पहले ही line by line mark कर दी कि जिस भी section में जितना सिखाना है वो सारा मैं आपको सिखाऊंगी जितने questions की practice हो सके मैं आपको कराऊंगी तो जो चीजे मैंने मार्क करिया यह पूरी NCRT को डाउनलोड कर लेना I will share the complete NCRT यह पूरा PDF मैं आप पे शेयर कर दूंगी वहां से डाउनलोड कर लेना प्रिंट ले लेना paper के दो दिन पहले बस यही जो underline चीजे है सिर्फ इतनी पढ़ने है और कुछ नी पढ़ना ठीक है देखो कहा है two biologically active compounds namely मेरी थोड नहीं आती ठीक है यह दो जो हमारे compounds है बोथ containing secondary amino group are used to increase blood pressure हमारे blood pressure को increase करने के लिए जो दो compounds use होते है उनके अंदर amino group है ठीक है na secondary amino group है आगे देखो कह रहे नोवोकेन एक synthetic amino compound है and it is used as anesthetic in dentistry dentistry में anesthetic के रूप में use होता है जो compound है उसका नाम है नोवोकेन आजकल match the following बड़े प्रचलित है यहाँ पर compound दे रहते हैं यहाँ पर use दे रहते हैं कह रहे एक answer P है क्यों है R है वन मारकर में ऐसे ऐसे सवाल आ जाते हैं कह रहे बैने histaminic drug also contains tertiary amino group और जो quaternary ammonium salt है these are used as surfactants यह हमारे एक chapter हुआ करता था chemistry in everyday life वहाँ पर ही पहले यह सारी चीज़े डीटेल में आती थी अब नहीं आती हैं बट क्योंकि इस chapter में दे रहे हैं तो कहीं से भी पूछा जा सकता है तो यह रट्टे नहीं माणने है at least एक बार होगा तो आपको थोड़ा सा idea लगेगा अगर कल को paper में आ जाए तो कैसे answer करना है पहले पन्ने में इसके अलावा आपको दुबारा कुछ रटने की जरूरत नहीं है अगर simple सी बात करो मानलो जैसे मेरे पास यह है ammonia अगर ammonia के एक hydrogen को हटा कर मैंने R group लगाया यह मेरा primary amine कहल अगर मैंने तीनों के तीनों hydrogen हटा करके R group लगाई यह मेरा tertiary amine कहलाएगा और अगर मानलो मेरे पास 4 groups है 4 R groups तो यह कहलाएगा R for N positive X minus इसको हम बोलते है quaternary ammonium salt बनता कैसे अभी सब सिखाया जाएगा अगर मैं amines के structure की बात करूँ आप कोई भी amine का structure उठा लीजे आपको दिखेगा nitrogen पे मैं एक lone pair है और 3 sigma bond है यानि कि total number 4 तो hybridization SP3 यहाँ पर भी देखिए एक lone pair है 3 sigma bond एक lone pair 3 sigma bond एक lone pair 3 sigma bond तो हर एक case में hybridization SP3 है अब ध्यान से देखिए अगर SP3 hybridized है तो इसकी शकल क्या होनी चाहिए tetrahydral होनी चाहिए मगर क्योंकि मेरे पास एक lone pair है और इनकी photo खीचो तो lone pair photo में खिचता नहीं है यानि कि मेरे पास जो shape हो जाएगी वो क्या हो जाएगी pyramidal NCRT के दूसरे पन्ने में इतना ही explain कर रखा है इससे जादा आपको कुछ बढ़ना नहीं है अब मैं आपको एक बात बताती हूँ आपको बता है अगर मैं बात करती हूँ methane की तो methane के अंदर मेरा जो bond angle है वो होना चाहिए कितना 109 degree 28 minutes यानि कि अगर आपकी hybridization SP3 है तो bond angle कितना होना चाहिए 109 degree 28 minutes ठीक है मगर अगर मैं बात करती हूँ ammonia की अब बिचारे ammonia के case में क्या होता है ध्यान से देखना ammonia के case में loan pair जादा जगा लेगा जब loan pair फूलेगा जादा जगा लेगा तो वो इसको धक्का मारेगा इसको धक्का मारेगा यानि कि जो angle 109 degree 28 minutes होना चाहिए था हो squeeze होके कितना हो जाता है 160 degree यह बच्चे बच्चे को बता है मगर बच्चे बच्चे को यह नहीं पता कि amine के अंदर का angle जादा क्यों होता है देखो उन्होंने clear दे रखा है due to the presence of unshared pair of electron the angle C and E where E is carbon or hydrogen is less than 109 degree for instance it is 108 degree in case of trimethylamine अब चाहिए आपका NEET का पेपर हो या JE का पेपर हो वो यह कहता है कि trimethylamine का bond angle predict करो किससे जाद है किससे कम है वहाँ तुम्हें बल भी नहीं चमकता तुम्हें लगता है कि data oriented question क्यों दिया data oriented question इसलिए दिया क्योंकि NCRT में लिखा हुआ था समझ रो hydrogen निके निके होते हैं उनको squeeze करना असान था मगर अब आपने nitrogen के उपर तीन methyl group लगा दिये अब जब आपने nitrogen के उपर तीन methyl group लगाए और lone pair भी लगाया तो lone pair कहता है कि angle होना चाहिए 160 degree इनको pass करो methyl कहते हैं नहीं हम तो मोटे मोटे हैं हमें जादा जगा चाहिए हम दूर जाएंगे तो angle कितना आ जाता है 108 degree 109 से कम है क्योंकि lone pair जादा जगा लेगा मगर 107 से जादा है क्योंकि methyl बड़े बड़े हैं एक दूसरे को धका मारेंगे दूर दूर हो जाएगा क्या यह कहानी स क्लासिफिकेशन की बात करते हैं क्यार देखो यह जैसे कि यह मैं अल्डेडी सिखा चुकी हूं अमोनिया के एक हाइड्रोजन को हटाके आर बनाओ प्राइमरी अमीन अगर देखो दोनों आर ग्रूप लगाए एक हाइड्रोजन बचा सेकेंडरी अमीन एन के उपर तीन आ आयूप एक नॉमेंक्लेचर तुम्हें पता है मैं सिखाती हूं मगर उससे भी जादा जो मुझे सिखाने में मज़ा आता है क्योंकि वो पेपर में सवाल आता है वो है आपके कॉमन नेम तो ध्यान से देखना क्या रहा है एलकाइल अमीन एस वन ओफ द वर्ड जैसे फॉर धिल अमीन और धिल्व जडोरी मिथल अमीन आगे देखो है तो यह क्या है मिथेन और वन पोजिशन पे अमीन तो सब्सक्राइब आ नाम हो जाएगा है िांज इन बहु कsam त इसका नम क्या हो जाएका यह ए और एसब बूसक्ञार्थ क्रेक चैनल आ हमीन बिग सक्ते हो जा NH2, सब बच्चे इसका common और IUPAC name मेरे साथ-साथ बोलोगे, लिखोगे, तुम्हें मैं इतना निश्चिंत करती हूँ, अगर तुमने इस one shot को बड़े ध्यान से देखा, तुम्हें later on एक long run में ये बहुत काम की चीज लगेगी, तुम literally कहोगे माम हमारे paper में direct सवाल NCRT से साथ है, चलो इसका नाम लिखे बताओ, पहले हम IUPAC name लिखेंगे, IUPAC में क्या करेंगे, इसको one दो, इसको two दो, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, ethane 1,2-diamine, इसका नाम क्या हो जाएगा, ethane 1,2-diamine, अब ये E और ये D है, तो कट करने की ज़रूरत नहीं है, अब मैं इस इसका काओ, चलो तुम मुझे common name बताओ, इसका common name कैसे बताएंगे, ध्यान से सोचो, इसका मुझे common name बताने, पहले तुमने इसका IUPAC name सीख लिया, ethane 1,2-diamine, अब मेरे को ये है, की चलो ठीक है, इसका common name अभी आगे दुबारा कराओंगी, थोड़ा सा और common name के बारे में तो common name और IUPAC name लिखके बताओ, तो IUPAC कैसे लिखेंगे, वान और टू, इथेन है, इथेन 1-amine, और यहाँ पर ध्यान से देखो, N पे क्या लिखा हुआ है, N पे लगा हुआ है, N पे लगा हुआ है, तो इसका नाम हो जाएगा, N पे मिथाईल, इथेना मीन, समझे, N पे इ इथाईल, इथेना मीन, अब ध्यान से देखो, अब मैं कहँँ, इसका IUPAC name लिखके बताओ, N पे ये भी है, ये भी है, ये भी है, पहले main chain सेलेक्ट करो, main chain में कितने कारवन आटम दो, तो 1-2, इसका नाम हो जाएगा, इथेन 1-amine, मगर इस nitrogen पे दो इथाईल लगे हुए इसका नाम हो जाएगा, N-N-Di-Ethyl-Ethenamine, देखो, इसका नाम है N-N-Di-Ethyl-Ethenamine, क्या ये बात सबको चमक रही है, ये बाते चमक रही है, आगे देखो, क्या लिख रही हो, exactly मतलब, हाँना, कौन है भाई, टाइम वेस्ट कर रही है, मैं भाग लो, हाँ हाँ, जिसका ट मैं चोके, यहाँ पर चाहे 10 बच्चे भी रहेंगे, मैं चितने शिद्दत से पढ़ाऊंगी, यार मुझे पता है, ठीक है, I am a very decent and hardworking teacher, तो जिसको भी लग रहा ना, यार टाइम वेस्ट कर रही है, मैं प्लीज सल जो, मुझे बढ़ अच्छा लगगा, यार मेरे को 10 बच इसको क्या बोलेंगे बेंजीन वन अमीन, इसका दूसरा नाम है बेंजामीन, पेपर से पहले, सिर्फ यह जो सुंदर सुंदर मैं चितर इस पर ड्रॉ कर रही हूं, अगर इतने चितर भी करके चल जाओगे, काम भन जाएगा, सिर्फ इतना ही पढ़ना, यह सारे आगे पी इतनामीन, इताइल अमीन, वन, टू, थ्री, प्रोपेनामीन, प्रोपेनामीन, प्रोपाइल अमीन, प्रोपाइल अमीन, अब यह मेरा बेस्टम बेस्ट एग्जाम्पल है, यह मेरा बेस्टम बेस्ट एग्जाम्पल है, देखो, यह है, कह रहा है, C पे, C पे, C पे, NH2, अ IUP मतलग 1, 2, 3 तो propane 2 amine अब common name कैसे बोलते थे ethyl amine तो क्या मैं इसको बोल दूउ देखो, ऐसे नज़र आ रहे है ऐसे क्या मैं इसको isopropyl amine बोल दूउ इस पे Vc का bulb बना लो बहुत इंपॉर्टेंट है, चमकना चाहिए पेपर में डारेक्ट सवाल आता है, आगे देखो, इसका नाम, यह भी हमने कर लिया, we have already done, इसका common name सिखा देती हूं, N पे methyl भी है, N पे ethyl भी है, तो इसको क्या लिखेंगे, E पहले आता है, तो इसका नाम होगा, ethyl methyl amine, क्या नाम है, ethyl methyl amine, चमक रहा है, आगे, यह दे ऐसे common name क्या होगा try methyl amine try methyl amine चमक रहा है यह सिंपल है यह तुम कर लोगे इसमें कुछ दिमाग निया लगाना फाइस साफ best of best मलब I am in love with this question मैं इसी लिए कहती हूँ कि organic पढ़ने की सबसे बड़ी अच्छी चीज यह है कि सबसे पहले आप NCRT पढ़ो मलब और ग्यानिक से प्यार करना असान नहीं है ठीक है और अगर NCRT को ढ़ंग से पढ़ा तो मज़ा आ जागा यह तको कितना प्यारा है पहले मैं इसका common name लिखती हूँ common name map ने सिखाया जैसे इथाइल अमीन अगर यह इथाइल होता तो इथाइल अमीन हमने कल की क्लास में सीखा इसको एलाइल बोलते हैं सीखा ना double bond के बाजुवाला carbon एलाइल यह पूरा क्या था एलाइल तो क्या मैं इसका नाम एलाइल अमीन रख दूँ इस पे VC का बल्ब बहुत important चमकना चाहिए अलाइल अमीन पेपर में यही आएगा अलाइल अमीन में कितने nitrogen atom की hybridization SP2 है जब तक तुम्हें अलाइल अमीन बनाना नहीं आएगा तो तो तुम hybridization कहां से निकालोगे आगे देखो मैंने क्या सिखाय था मैंने यह सिखाय था कि पहले पूरी chain में जो बाहु बली है यानि कि जो main functional group है उसको ढूंडो तो हमारा main functional group क्या है NH2 इसको ढूंडो तो इस carbon को 1 रखो 2 रखो 3 रखो अब simple prop2 in 1 amine prop2 in 1 amine इसको mark कर लो हरे वाले को हाना यह super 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 important है इसको mark कर लो super important है यह सस्ता है इसको aniline बोलते है aniline ही आपका iupac name भी है benzamine भी आपका iupac name दोनों ही iupac में consider है आगे की कहानी सुनिए अभी खतम नहीं हुए कहानी यह देखो इसको बोलते है aniline क्या बोलेंगे aniline aniline पे CH3 है तो उसका नाम हो गया two methyl aniline sorted है और इसी methyl aniline को अगर methyl ortho position पे है इसको बोलते है toluidine toluidine मेरी pronunciation खराब है मगर समझ गए to toluidine क्या toluidine मतलब toluene और aniline नाम मिलके क्या बन गया toluidine यह aniline यह toluidine नाम मिलके क्या बन गया toluidine ortho toluidine मेरी इस पर अपना प्रेन सेशन थोड़ी माड़ी है मुझे माफ करना ठीक है यह यह पेपर में नहीं चमकता बच्चे को लिखा हो मिलता toluidine ortho toluidine की NaNo2 HCl के साथ reaction करो 0 to 5 degree C पे फिर A बनेगा A में H3PO2 डालो B बनेगा वह बिचारा करी नहीं पाता उसको ना मिली याद थे तो कैसे करेगा यह असान है देखो यह aniline तो यह bromoaniline परा-bromoaniline यह 4-bromoaniline यह क्या है N-n-dimethyl benzamine N-n-dimethyl aniline तो यह simple थे these were easy थे अब एक question करके यह 9.2 का first part है यह paper में आने की संभावन आए हैं चाहे आप CBSE की बात करो NEET की या JE की बात करो Can I write the structures of different isomeric amines corresponding to the molecular formula C4H11N चलो बताओ C4H11N के कितने isomers बनते हैं इसका answer बताओ गए C4H11N के कितनी possibilities बनती है answer बताओ जल्दी से answer बताओ कितना प्यारा सवाल है मतलब मैं कहती हूँ बहुत ही बहुत ही सुन्दर और प्यारा सा सवाल है इसके जितने भी possible isomers बनते हैं पहले आप वो बना मैंने का मैं डिग्री ओफ degree of unsaturation निकालोगे जीरो आजाएगा अब जब भी nitrogen के isomers की बात आए तो आप primary secondary tertiary amine पूरा सोचोगे मैंने का मैं प्राइमरी amine बनाते हैं सबसे पहले primary amine में या तो चार carbon atom straight chain में लगाओ एक NH2 यहा लगाओ ये मेरा primary amine बन गया दिग्या बाइन एक points का стран है यह तो आप second carbon atom यहां लगा दो अमीन और चाहिए primary second carbon atom यहां लगा दो यह चमक गया सब को प्राइमरी क्या है ? Miam I'm in competed primary power primary का मतलब जिस carbon से देखो, primary mean का मतलब NH2 to fix हो नहीं चाहिए — मैंने का carbon को आप यहां पर लगा दो anywhere in in questions का कोई shortcut निया है — पेपर में यही आएगा C4H11N का आप मुझे बताओ total कितने isomers possible है पहले primary amine बनाओगे जितने भी possible अब कई बच्चों को लगता कि यह तो secondary amine है क्यों क्योंकि nitrogen जिस carbon से जुड़ा है वो 2 carbon से जुड़ा है अरे भाईया primary amine मतलब R NH2 NH2 group का आरना मतलब primary amine है यह कई बचों को confusion होती है तो confusion होनी नहीं चाहिए यह बात सबको अच्छे से चमक रही है फिर मैंने का चलो माम यह primary amine के cases अभी secondary भी बनाओगे tertiary पहले tertiary बना सकते है tertiary मतलब carbon यहाँ पर nitrogen है ठीक है यहाँ carbon है यहाँ carbon है क्या मेरे पास tertiary amine आ गया क्या मेरे पास tertiary amine आ गया अच्छा एक और कोई primary की possibility है मैंने का मैं एक मिनट carbon, carbon, carbon और NH2 भाई लोगों यह भी primary amine है नजर आ रहे है चलो tertiary बात में बनाएंगे एक साथ tertiary को बात में बनाएंगे पहले primary से start करो primary amine के अंदर किसी को कोई प्रॉबलम है primary amine के अंदर किसी को कोई प्रॉबलम है primary amine clear है अब मैंने का चलो secondary बनाएं secondary मतलब एक मेरे पास NH ग्रूप होना चाहिए दो R ग्रूप total कितने है चार मैंने का एक और दो तीन चार किया आपको यह secondary amine नज़र आया सारे chat में answer लिखते जाओ chatों में answer आने चाहिए यह नज़र आया फिर मैंने का मैं secondary amine में क्या यह possibility है NH मैंने fix कर दिया दीन carbon एक side कर दो क्या यह secondary amine की possibility सबको नज़र आरही है all good है possibility नज़र आरही और कुछ सोचो या तो 2 is to 2 हो जाए या 3 is to या 3 is to आपका simple हो जाए 1 कोई और possibility है मैंने का मैं ये 3 carbon atom है क्या ये 3 carbon atom है मैं ऐसे join कर सकते हूँ औरे भाईया क्या ये भी secondary amine है जल्दी से बताओ क्या ये भी secondary 1, 2, 3, 4 4 तो हो गए मेरे primary amine 3 मेरे हो गए secondary amine 4 और 3 साथ और एक simple सा case बना लेना tertiary amine and C, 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 C और कोई case ने बनेगा total 8 बनने चाहिए चेक कर लो total 8 बन रहे है 8 total मजा आया ठीक है 3, 1 वाले में one more case very good समझ गए मैंने क्या किया मैंने न देखो मैंने ऐसे random नी बनाए प्रॉब्लम होती है NH2 फिक्स कर दिया NH2 में मैंने 4 carbon atom straight chain में चिपका है फिर मैंने का तीन स्टेट में चिपका हो एक यहां चिपका हो NH2 फिक्स है ना तीन स्टेट में चिपका हो एक यहां चिपका हो NH2 फिक्स है ना बेस्ट क्वेस्टन है दुनिया इन क्वेस्टन को ऐसे नकार देती है कि हां यह कौन करता है सवाल मगर यह बहुत ब्यूटिफुल सवाल है चाहे जेए का पेपर हो जिस दिन सवाल पेपर में आता ना बच्चे फर्स जाते आठ आठ आंसर ही नहीं आता कोई ना कोई केस सवाल बताती हूं थोड़ी आज अवास पे मत जाना मेरा लिटरली नाक वाक बंद है घला ठीक है थोड़ा खराब है तो आज शकल सूरत पे हना मत जाना बस पढ़ाने की शिदत पर जाना पढ़ाऊंगी अच्छा कॉलिटी में कॉंप्रमाइज निकरूंगी शकल अकल में जैसे मरजी कॉंप्रमाइज हो ठीक है सामने देखो क्यारा है प्रिपरेशन ओफ अमीन्स की प्रिपरेशन सबसे पहले मैं एनिलीन की प्रिपरेशन के बारे में बात करते हूं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है सुनना क्या आपको पता है बेंजीन के अंदर हमने यह सीखा आपफ़े सेशन में Concertrated Nitric Acid टालते है Concentrated H2SO4 की प्रिपरेशन में इकिया को याद हिया है Nitrobenberyन बनता है बहुत सारे ऐसे सवाल होते हैं जहां Nitrobenzene को अनिलीन में कणवर्ट करते हैं तो यह तो हाप डालते हैं hydrogen-paldium-nipttpd की presence में या फिर आप reaction कराते हैं tin in the presence of HCl के साथ या फिर आप reaction कराते हैं iron in the presence of HCl metal in the presence of HCl तो देखो नाइट्रो ग्रुप को hydrogen, palladium, ethanol की presence में aniline बनेगा नाइट्रो ग्रुप को tin HCl या आइन HCl होगे NH2 बन जाएगा यह maximum आपको आता है अब बात आई मैं board exams में one marker question में हम first जाते हैं तो देखो यह छोटी सी line है यही आपका one marker सवाल होता है और और बताती हूँ आपके जो paper में assertion reason के सवाल नहीं आते हैं वो यहीं सही तो बनते हैं कहीं और से थोड़ी ना उठाय जाते हैं कहा है reduction with iron scrap and hydrochloric acid बतलब FeHCl के साथ reduction करते हो this is preferred because FeCl2 formed get hydrolyzed to release hydrochloric acid कहा है Fe plus HCl की जब आप reaction कराते हो तो FeCl2 बनते है FeCl2 के बनने के तुरंत बाद जब आप उसकी hydrolysis कराते हो तो वापिछ से HCl बन जाता है during the reaction thus only a small amount of hydrochloric acid is required to initiate the reaction केवल शुरू शुरू में reaction को initiate करने के लिए थोड़ा सा हाप HCl डालते हैं बाद में तो जैसे जैसे FeCl2 बनता जाता है उसकी hydrolysis होगी HCl निकलता जाएगा reaction आगे जाती जाएगी तो शुरू में ही केवल थोड़ा सा HCl डालना पड़ता है इसलिए Fe in the presence of HCl वाली reaction को हम जादा फाइदे मंद मांगते हैं समझ गए अगली reaction है इसका मतलब है Ammonolysis of Alkyl Halide तुम्हें पता है Lysis मतलब तोड़ना जैसे तुम किसी का दिल तोड़ देते हो ब्रेक अप हो जाता है न तूट गये तुम्हारा रिष्टा तूट गया तो Lysis हो गया किसने Lysis कराई? Ammonia ने तो इसको बोलते है Ammonolysis Ammonia ने तोड़ा किसको? Alkyl Halide को देखो This process of cleavage of CX bond by ammonia molecule is known as Ammonolysis कई बच्चों को यह लगता Ammonolysis मतलब ammonia का तूटना नहीं Ammonia ने तोड़ा Alkyl Halide को इसलिए reaction को बोलते है Ammonolysis reaction यह क्या है? मैं आपको short में सारी चीज अच्छे से समझाती हूँ देखो सबसे पहले आपके पास है Alkyl Halide आपने इसके अंदर lettuce से Nucleophile डाला तो R पे delta प्लस है Halogen पे delta माइनस है Ammonia पे Lone pair है क्योंकि Ammonia पे Lone pair है यह एक Nucleophile की तरह behave करेगा सबसे पहले Nucleophile जाके R positive पे attack करेगा इस X minus को धक्के मार के बाहर निकालने की कोशिश करेगा मगर ऐसा करने से Ammonia पे R NH3 positive बन जाता है X minus मतलब मेरे पास Substituted Ammonium Salt बन जाता है Step number one मेरे पास Substituted Ammonium Salt बनता है तो देखो लिखा हुआ है कि Ammonolysis अरे कहां गया Further it react with Alkyl halide to form Secondary and Tertiary amines and finally यहां से देख लो The reaction is carried out in a sealed tube at 373 Kelvin The primary amine thus obtained behave as a nucleophile और further reaction होती है देखो अब मैं करना सिखाती हूँ सबसे पहले आपने लिए Rx इसकी reaction आप कराएंगे Ammonia के साथ रटे कोई नहीं मारेगा Attack होगा धक्के मारके बहार निकाला जाएगा क्या बन जाएगा R NH2 H पे positive X minus X minus से रहा नहीं गया वो H plus को लेकर चला गया क्या बन गया R NH2 मेरे पास क्या बन गया Primary amine Primary amine वही रुखता नहीं है Primary amine Further ध्यान से देखो R X पे reaction करता है यह इस पे गया इसने धक्का मारा क्या बन गया R NHR यह reaction रुखी नहीं यह further R X पे reaction हुई क्या बन गया R 3 N reaction रुखी नहीं further R X पे reaction हुई क्या बन गया R 4 N positive X minus यह था ammonia यह था primary amine यह था secondary amine यह था tertiary amine यह है quaternary ammonium salt क्या कहलाता है quaternary ammonium salt इन सबसे बढ़िया सी चीज़ बताती हूँ क्या रहा है अगर तुमने quaternary ammonium salt की reaction base के साथ कराई यह reaction NCRT में दी हुई है और यहां से J E और NEET के सवाल बनते हैं सुनो quaternary मेरे खूद मैंने mock test में यह सवाल डाला था quaternary ammonium salt की reaction base के साथ कराऊ गये तो देखो OH- क्या करेगा H- को खीचेगा OH- H- को खीचेगा तो क्या बन जाएगा RNH2 OH- ने H- को खीचा water बन गया और और देखो यह Na plus X- के साथ क्या बनाएगा N-A-X मगर पूरी दिक्कत की बात यह है कि जब हम ammonolysis कराते है reaction रुखती नहीं है reaction आगे चलती जाती है यानि कि you get mixture of product तो मेरे को primary, secondary, tertiary, quaternary सब मिल जाते है बट अगर मैं चाती हूँ कि मेरा primary amine जादा बने तो मैं क्या करूँगी मुझे क्या करना है मुझे किसी एक particular reactant की concentration बढ़ा देना यही लिखा हूँ देखो क्या रहा है ammonolysis has the disadvantage of giving a mixture of primary, secondary and tertiary amines and also quaternary ammonium salt हावेवर अगर तुम्हे primary amine को obtain करना है as a major product तो आप large excess of ammonia ले लीजे इतना ammonia ज्यादा लो अगर आपने ammonia को ज्यादा लिया तो वो लगभग सारे ही RX के साथ reaction करके RNH2 बना देगा हलाकि अगर आपने alkyl halide ज्यादा लिया तो reaction आगे चलती जाएगी चलती जाएगी फिर दिक्कत हो जाएगी एक अगली चीज देख लो छोटी सी चीज है यापर भई RX के साथ reaction करानी है ammonia की attack होगा निकलेगा तो जो X group जितना अच्छा living group होगा उतनी जल्दी reaction होगी क्योंकि iodide I minus एक अच्छा living group है इसलिए जो order of reaction है वो है RI, फिर RBR, फिर RCA ये था आपके NCRT में preparation एक छोटू सा question कर लो फिर आगे बढ़ेंगे क्या रहा है ammonolysis of benzyl chloride अब मेरी बात सुनो अब तुम benzyl chloride खुझ से लिखो किसी ने गलती से benzyl chloride को ये लिखा ना तो मेरे से बहुत डांट खाऊगे benzyl chloride मतलब बेंजीन के बाजू वाले कार्बन पे हेलोजन इसको बोलते है benzyl chloride क्या रहा है इसकी ammonolysis करो add the reaction of amine so formed with CH3Cl क्या रहा है पहले तो आप इसकी ammonolysis करो मैंने का या आएगा धक्के मार के निकल जाएगा क्या आगया C6H5CH2NH2 आया C6H5CH2NH2 इसको बोलते हैं benzyl amine क्या रहा है इसकी further reaction कराओ CH3Cl के साथ कोई tension नहीं है इसको लाओ इसको धक्के मारो क्या बन जाएगा C6H5 C6H5 यहाँ पर आजाएगा CH2 N पर आजाएगा NH पर आजाएगा CH3 अभी भी reaction रोक नहीं है क्या रहा है एक और molecule CH3Cl का डालो क्या आजाएगा C6H5 यहाँ आएगा CH2 N पर CH3 और cut twice यह बन गया हमारा final answer चमक रही है कहानिया ठीक है डन है डन है चलो तो यह होगी हमारी सारी की सारी reactions अब एक बार save कर लेते हैं फाइल फिर आगे बढ़ेंगे देखते हैं कौन से आरे भाई साब 13 pages हमारे हो चुके है कितने pages हमने कर लिया है 13 करने कितने है total 52 pages करने है 13 we have done ऐसे तो 13 सही है 13, 26, 31 सही है चलो 10-10 page पर आएगे अब अगला हम रूकेंगे पते कब हम रूकेंगे 20-वे पेच पे यह ऐसे ऐसे जो यह बने होए ना अजीब से structure यहां पर रूकेंगे चलो chemical reaction से पहले रूकेंगे तब तक रूकेंगे नी और continue करेंगे हां जी पहले पूछ लो अगर किसी को कोई doubt परिशानी है तो मैं बताओ नहीं तो आगे चले मैम प्लीज गाई सत्यम बच्चे पूछो क्या दिक्कत होगी सत्यम बच्चे पूछो क्या दिक्कत है अच्छा सत्यम ने doubt लिखा है कह रहे हैं मैम प्लीज गाईड कि मैं ncrt line wise line series 11th और 12th के पड़्डू तो बोर्स हो जाएगा या फिर आपने जो अपने वन शॉट लिये थे जेई वाला वो करूँ actually मेरा आयूपेक जी ओसी आईसोमेरिजम किया है बच्चे मेरी बात ध्यान से सुनो अगर आप बोर्स के लिए तैयारी कर रहे हो तो मैं पॉर्टिकिलरली यही बोलूँगी अब देखो कई स्टेट बोर्स है जिसमें 11 और 12 तोनों का टॉपिक आता है और cbse बोर्स में के वर 12 आता है हाना अगर आप बोर्स के लिए तैयारी कर रहे हो तो मैं आपको highly recommend करूँ गो फर ncrt not because कि मैं अभी यह पढ़ा रही हूँ इसलिए मैं कहूंगी यह देखो भाई मैं खुद cbse की हना state top पर रह चुकी हूँ के मिस्ट्री में बहुत बढ़िया नंबर लिये है मैंने तो मैं खुद आपको अपने experience से बता रही हूँ so called last moment पे questions की practice करना या काफी sample paper करने से number ने आता नंबर आता है पहले ncrt में जितना दे रखाना उसको कर जाओ अगर ये सारी चीज़े आप कर रहे हो at least आपको पता है कि आपके paper में किस तरीके के सवाल आएंगे जो मैंने one shot लिये थे वो JEE के लिए थे वो boards के लिए नहीं थे मेरे उसमें से कोई भी one shot में मैंने कभी conversion reaction नहीं सिखाई कभी paper में लिखते कैसे है सवाल वो नहीं करना सिखाया रादर यहाँ पर देखो मैं बारी इक बारी चीज़े बता रही हूँ जैसे यह यह भी मैं करा सकती थी मैंने का नहीं यहीं कराऊंगी क्योंकि यह paper में आने की संभावना है तो जितने भी बच्चे state board या boards की तैयारी कर रहे हैं पहले यह देखो आप में से कई बच्चे ऐसे हैं जो मैं मानती हूं जही नीट के लिए पढ़ना चाहरे है बट उनके base clear नहीं है जाधा करने की बचाहिए पहले यह करो कम से कम तुम्हें clarity मिलेगी confidence आएगा कि हाँ भई मुझे NCRT जितना आता है अब इसके अलावा श्रद्धा भावना में जितना मर्जी पढ़ो ठीक है यह वाला reaction repeat कर दे यह वाला reaction repeat कर देते हैं मेरे पास है benzyl chloride मेरे पास था benzyl chloride, benzyl chloride का मतलब C6H5CH2Cl ammonia की reaction कराई CL को धक्के मार के निकाल दो तो क्या बन गया C6H5CH2NH2 क्या रहे उसके बाद दो molecule CH3Cl के साथ reaction कराऊ कुछ नहीं यहां से H हटाओ यहां से CL हटाओ तो NH के उपर एक CH3 आ गया, फिर एक और H हटाओ, एक और CL हटाओ, तो N के उपर दो और methyl group आ गया, ठीक है, ठीक है, चलो मैं, आर NH3 plus X minus quaternary salt होगा, बच्चे नहीं, यह quaternary ammonium salt नहीं है, quaternary का मतलब होता है, N के उपर 4R group का आना, इसको बोलते है, quaternary ammonium salt, यह तो simple ammonium salt है, ammonium का मतलब, यह देखो, NH4Cl ammonium chloride होता है, आपने एक H को हटाके, हार लगा दिया, तो क्या मैं इसको substituted ammonium salt बोल substituted ammonium salt, चमक गया, पूछते जाओ, जो जो doubts है, पूछो मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि explain करो, चलो, अब आगे बढ़ते हैं, और focus होके ध्यान से पढ़ेंगे, क्या रहे, अगर मुझे nitrile की reduction करनी है, nitrile मतलब cyanide, RC triple bond N, अगर मैंने इसके अंदर ध्यान से देखो, hydrogen की reaction क निकल के साथ, तो मेरे पास क्या हो जाएगा, ये पूरा reduce हो जाएगा, क्या बन जाएगा, CH2, NH2, क्या बन गया, CH2, NH2, या फिर वो कह रहे है, अगर मैंने इसी की reaction देखो, क्या रहे है, nitrile on reduction with lithium aluminum hydride, या फिर आप simple सी एक बात बताओ, LIALH4, lithium aluminum hydride के साथ reaction कराओ, या फिर catalytic hydrogenation कराओ, तो primary amine बनता है, अब एक line अच्छी लिखी हुए, NCRT में, क्या रहे है, this reaction is used for the ascent of amine series, देखो, amine series को start करने के लिए, ये reaction बनाई गई, देखो, ये था sinide, sinide से CH2, NH2 बनाना, amine series का start करना, क्या रहे है, for the preparation of amines, containing one carbon atom more than the starting amine, for example, ध्यान से सुनना, क्या मतलब है, कल को आपके पास एक question आए, क्या रहे है, आपके पास है CH4, आप मुझे CH4 से CH3, CH2, NH2 बना के दिखा, ये देखो, मैं कैसे reaction कराओंगी, मैं बहले है, मेरे पास reactant में एक carbon है, मगर मेरे product में दो carbon है, मैं कैसे करूँगी, मैंने का, पहले हम इसकी कर राएंगे, chlorine की presence में, sunlight की presence में reaction, तो मेरे पास for example, बन गया CH3Cl, CH3Cl के बाद, मैं reaction कराऊँगी, KCN के साथ मेरे पास बन गया CH3CN, फिर CH3CN के अंदर मैंने डाला hydrogen in the presence of nickel, क्या बन गया CH3CH2 NH2, तो अगर आपको एक ऐसे compound के साथ reaction स्टार्ट करनी है जिसके अंदर माल लो N carbon atom है, मेरको final compound में N plus 1 carbon atom चाहिए तो हम generally cyanide use करते हैं, क्योंकि उसके अंदर 1 carbon extra आ रहे है, फिर हम उसकी reduction कर देगे एक ये हो गया, आगे अब इसमें, मैं सही बता रही हूँ देखो, बच्चे-बच्चे को ये लगता है कि LIALH4 C double bond को COH bond में convert करता है, अभी तक आपने यही सीखा सच-सच बताना, आपने ये सीखा RCOOH के अंदर LIALH4 डालते है RCH2 OH बनता है फिर आपको मैंने ये भी सिखाया कि RCOR के अंदर अगर आप LIALH4 डालते है RCHOHR बनता है हर बच्चे को ये ही आता है तो हमें generally एक आदत है कि जहां पर भी CO bond दिखे वहां COH बना देना इसी चक्कर में आप क्या करते हो कि Amide के अंदर अगर आपने LIALH4 डाला, आप गलती से ये चाहते हो, ये गलती नहीं करते है गलती से गलती हो जाती है आप ये तोड़के OHOH बनाते हो जबकि LIALH4 जो H- देगा वो इस C double bond को CH2 में convert करता है यानि कि Amide से Amine बनता है ना कि CHOH bond ये अभी दिखने में अच्छा लगता है टीचर साथ खड़ी है तो आपको लगता है हाँ इसमें क्या है ये तो आता है मैम कुछ भी बोल रहा पेपर में यही गलती मैक्सियूम बच्चे करते है इसलिए कह रही हूँ आउट ओफ एक्सपीरियंस में सारी चीज़े आपको बताती हूँ ठीक है डन है चलो मैम आपने कल वाले question mark नहीं किये PDF में तो कल वाले के सारे कर लेते एक दिन मैम ने mark नहीं किये तो तुम कर लेते चलो मैं mark करवा दूँगी वैसे मनला करके डलवा दूँगी वापिस बड़ तुम कर लेते सारा किया करो ठीक है करा करो वैसे जितना कर सकते हो बड़ मैं कर दूँगी कल हमने गेब्रियल थैलेमाइड पढ़ा था ना आज गेब्रियल थैलेमाइड सिंथेसिस पढ़ते हैं बिल्कुल शुरू से शुरू करेंगे ध्यान से देखो ये क्या है मेरे पास जल्दी से इसका common name बताओ दो CH3 ग्रूप अगर बेंजीन पर होते हैं इसका common name बताओ लास तक न जब पूरी NCRT पढ़ो तो तुम्हें पता होना चाहिए तॉल्वीडीन एनीसोल इन सबके जाइलीन, कैटीकॉल रिसॉर्सिनोल, क्वीनोल इनके नाम पता हो इनके स्ट्रक्चर्स पता होने चाहिए तो चलो मेरे पास दो CH3 है मैंने कहा चलो KMNO4 डाल देते है हीट करेंगे असेडिक मीडियम में क्या हो जाएगा कौन सा असेड बनेगा जल्दी से बताओ थैलिक असेड फिर मैंने कहा चलो एक काम करो थैलिक असेड के अदर अमोनिया डालो तो शुरू शुरू में क्या बनता है यहां पर भी C-O-N-H-2 आता है कुछ याद आया यहां पर भी C-O-N-H-2 आता है इसको क्या बोलते है थैला थैलामाइड याद हमने कली सिखा था थैलामाइड थैलामाइड को अगर आप गरम करोगे अमोनिया निकलता है यहां पर N-H-2 कर देना मैं पिछले दो चैप्टर्स को मिला कर ले आगी। थैली माइड के जो नाइट्रोजन के साथ हाइड्रोजन है ना ये बहुत जादा एसेटिक होता है। अगर आप इसके अंदर थोड़ा सा कोई भी बेस डालोगे वो इस H प्लस को लेकर आ जाएगा। इस H प्लस को लाने का मतलब ये है कि जो आपका एनायन बना क्या आपको दिखाई दे रहा हूं उसके अंदर मस्त वाला रेजोनेंस स्टेबिलाइजेशन है। मारकर क्वेस्चन है क्यों थैलीमाइड का हाइड्रोजन ऐसेट होता है क्योंकि जब एच प्लस निकलता है तो वह रेजोनेंस स्टेबिलाइज स्ट्रक्चर बनाता है ये लिख के दिखान है अब आप इसकी रियक्शन एक अलकाइल हलाइड में कार्बन पर डेल्टा प्ल यह इस पर अटाक किया यह उपर अब देखो आपके NCRT में कुछ नहीं दे रखा यहां बस नोच दे के आंसर दे देते हैं इसका मेकानिजम तो सीखना चाहिए ना बच्चे को होगा क्या यह इदर आया यह सी डबल बॉंड हो यहां बना ओएच यहां बना सी डबल टो NRP माइनस यह इस H+, को ले लेगा क्या बनेगा उपर आजएगा C O O- नीचे क्या आजएगा नीचे आजएगा C double bond O NHR रियक्शन यहां खतम नहीं हुई अभी भी बेस है बेस यहां आएगा अटाक करेगा जब यह अटाक करेगा क्या बन जाएगा यह C O O- नीचे यह come back करेगा जैसे ही यह come back करेगा आप simple यह भी सोच लो आप यहां से यह सोच लो यह C double bond OH O by minus है अब यह NHR पर जो अरारा one second मेरा pen गाइब होगे, हाँ यह N था समझ रहो, अब वो होगा क्या जैसे ही come back करेगा NHR एक H plus को खीच लेगा मनलब यह निकल के जाएगा मेरे पास किसमे primary amine में R-NH2 R-NH2 primary amine यानि कि Gabriel Thalamide Synthesis केवल primary amines को बनाने का काम करती है Gabriel Thalamide Synthesis से बस एक ही काम होता है कि primary amine बनता है अब उसके बाद ध्यान से देखो यहां पर एक और लाइन लिखी हुई है कह रहा है aromatic primary amines कल को अगर आप मुझे कहो कि मुझे aniline बनाना है तो वो हम इस method से नहीं बना सकते क्यों नहीं बना सकते क्योंकि aniline बनाने के लिए आपको chlorobenzine से शालू करना पड़ेगा chlorobenzine के अंदर यहां पर partial double bond character है अगर partial double bond character यह bond टूटेगा नहीं bond टूटेगा नहीं तो reaction होगी नहीं याद रखना aniline cannot be prepared by this method इस method से aniline prepare नहीं कर सकते ठीक है क्या यह बात सबको अच्छे से चमक गई all good ठीक है यह था हमारा Gabriel Thelemide Synthesis अब हमारी एक नई reaction है Hoffman Bromamide Degradation Free Action मैं सिर्फ NCRT पढ़ाओ तो मैं एक मिनट भी यहां पर mechanism में waste नहीं करूँगी बगर मैं दुबारा बोल रही हूँ यह series हर उस बच्चे के लिए है जो boards की, NEET की, JEE की या किसी भी competitive exam की तैयारी कर रहा है तो मेरे लिए आपको इसका पूरा mechanism सिखाना ज़रूरी है बहुत important reaction है होता क्या है ध्यान से देखो मालो मेरे पास amide है, क्या है RCO-NH2 abide है, पहले मैंने amide की reaction करी base के साथ base क्या करेगा acidic proton लेकर चला जाएगा और गाना गाएगा हम तुम को चुरा कर ले जाएंगे डो ली में बिठा कर ले जाएंगे, तो बिंच ने क्या किया H प्लस निकाला reaction को शान्ती नहीं मिली अब आपने डाला bromine, तो जैसे ही NH ने देखा कि मेरे उपर तो negative है वो जाके fatak से bromine पे attack करेगा मेरे पास क्या बन जाएगा R-C-O-N-H-B-R तुम मैंसे कई बच्चे सोच रहोंगे मैं आपना कुछ भी कर रही है NCRT में mechanism दे भी नहीं रखा फिर भी मैं सिखा रही है मैं तुम्हारे फाइदे का सोच रही है NCRT वाले इतने प्यारे लोग है इन्होंने mechanism को line में लिखके दे दिया और बोला हमने mechanism नहीं दिया mechanism नहीं given है मगर यह जो चार line है यह अपने आप में mechanism है इसलिए वो mechanistic सवाल पूछेगा जिसकी लिए mechanism आना जरूरी है आगे बताती हूँ आपने फिर से base लिया base क्या करेगा हम तुम को चुराकर ले जाएंगे दो ली में बिठाकर ले जाएंगे क्या यह बात सबको चमक रही है अब ध्यान से देखो क्यों मैं mechanism सिखा रही है यह nitrogen इदर अपना pair of electron देगा carbon 5 bond बना नहीं सकता इसलिए R group migrate होगा nitrogen पे BR धतके मार के निकलेगा यानि कि मेरे पास बनेगा C double bond O double bond N R अगर मैं आपको बोलू J का हना यह मैं आपको बोलू NEET का यह previous year question कि what is the intermediate which is formed during Hoffman bromamide degradation reaction यह J और NEET का PY क्यो है अब बच्चे कहते क्या खाली NCRT पढ़ने से J हो जाएगा NEET हो जाएगा मैं बताती हूँ जब आप NCRT पढ़ते हो आप इसको novel की तरह पढ़ते हो In this degradation migration of alkyl or aryle group from the this is how you read NCRT NCRT is not supposed to be read like this अब जो मैंने mechanism सिखाया अब यह पढ़ो In this degradation reaction migration of an alkyl or aryle group takes place migration of an alkyl or aryle group takes place from the carbonyl carbon of amide from the carbonyl carbon of amide to the nitrogen atom the amines so formed हाँ तो यह इतना समझ आया तो यह NCRT ही है जिसको हम ignore मारते हैं यह दे रखाए यह J का previous year question है What is the intermediate formed in Hoffman bromamide degradation reaction आगे देखो और बताती हूँ अब मालो जैसे मेरे पास यह बन गया R N double bond C double bond O अब आप क्या करते हो वापिस से base की reaction कराते हो जब आप base की reaction कराते हो यह इधर आएगा जब यह इधर आएगा nitrogen के उपर lone pair आगया R N पर minus आजएगा C double bond O यहाँ पर OH आजएगा उसके बाद होगा क्या यह इधर आएगा पहले इसने H ले लिया यह negative जाके H plus को लेकर आगया तो यह बन गया मेरे पास N पर negative यहाँ से गाइब हो गया N पर negative गाइब हुआ अब होगा क्या यह इधर आएगा यह यहाँ से धक्के मारके निकालेगा तो क्या बन गया R N H minus और यह C double bond O H बना O H plus यह N H minus S H plus को ले जाएगा आपके पास बनता है primary amin ध्यान से देखो आपने जब शुरुवात करी थी अच्छा यह दिख नहीं रहा क्या एक कार्बन आटम का नुकसान हुआ इसलिए reaction को बोलते है degradation reaction क्योंकि कार्बन आटम आपका निकल गया CO2 की फॉर्म में चमक रहा है इसलिए लिखा हुआ है अभी तो तुम सोचरो यह क्या टाइम पास चल रहा है मैं तुम्हें J का NEET का दोनों का PYQ बताती हो आप से दो साल पहले J का सवाल पूछा गया था उन्होंने पूछा यहां पर A, B, C, D, E, F, G लिखा हुआ था आप से पूछा कि बताओ ब्रोमीन और NaOH का स्टोशियोमेट्रिक कोईफिशेट क्या था मतलब उन्होंने बैलेंस केमिकल रियक्शन आपकी पूछ ली सेम टू सेम डिटो रियक्शन बैलेंस पूछी थी कि NaOH कितने मोल यूज होते है अगर एक मोल अमाइड की रियक्शन हो रही है तो चार मोल NaOH यूज होते है कितने मोल फोल मोल NaOH यूज होते है तो ये था छोटा सा लिखा हुआ Hoffman Bromamide Degradation Reaction I hope यहाँ तक की कहानी पहले सबको अच्छे से चमक गई है दिखनी रहा है यह लो दुबारा लिख देते हूं R NH minus वो इस H plus को निकालेगा क्या बने लगा R NH पहले अगर R carbon atoms थे plus 1 था अब के वल R carbon atom है अब दिख रहा है सबको चमका ही है Can we please get next lecture of biomolecules Yes the next lecture is of biomolecules only और biomolecules का lecture एकदम detail होने वाला है जितने अभी तक lectures लिए हैं उनसे भी जादा detail हम करेंगे biomolecules की समझ गे यहाँ तक कहानी सबको अच्छे से चमक रही है everyone is happy खुश हो खुश हो तो यह वाला example कर दो खुश हो तो यह वाला example करो देखो C6H5 CH2Cl C6H5 CH2 CH2 NH2 औरे भाई सहाब यहाँ एक carbon है यहाँ एक और carbon extra है जैसे यह दिखा क्या करेंगे कुछ नहीं माँ पहले NACN के साथ reaction करेंगे फिर reduction कर देंगे देखो यह कितनी जल्दी क्लिक हुआ यही सवाल आएंगे भाई पेपर में पेपर में कहीं हना Mercury, Venus से सवाल नहीं आएंगे यही सवाल आएंगे चमक गया हैपी हो माम I am in 10th completed whole inorganic and physical by your videos how shall I begin with organic having some difficulty in it पहले तो तुम 10th में और तुमने इतना सारा कुछ कर लिया such a wow thing so beautiful, so elegant, just looking like a wow अब उसके बाद 11th की बुनियाद सीरीज मैंने ली थी Vora Classes के चैनल पर जो main channel है वहाँ पर आप पहले 11th देख लो 11th देखने के बाद 12th पर आना यहाँ तक मेरे ख्याल से सब बचो अच्छा मैंने जगा भी छोड़ी थी यार mechanism लिखने की, इसी बे लिख दिया मैं अगला करो, कहरे write the structure and iupec name of amine produced by Hoffman bromamide degradation of benzamide benzamide के Hoffman bromamide degradation से कौन सा amine बनता है पहले तो benzamide चमकना चाहिए benzamide मतलब benzine पे cunh2 Hoffman bromamide degradation करेंगे तो चुपचाप से aniline बना दे ना अब तुम हस रहोगे ना ऐसे कौन से सवाल आते है आई ना अंदर से हसी कि what rubbish, ऐसे सवाल दोगे पेपर में this is not rubbish, this is a previous year question guys यह रबिश नहीं है यह J.E. का P.Y. क्यूँ है बहुत experience है J.E. पढ़ाने का मुझे यह J.E. का P.Y. क्यूँ है guys जिस question को हम रबिश करार कर देते हैं वह एक सवाल J.E. में आ रहे हैं तो it is not rubbish, तो थोड़ा सा अच्छे से पढ़ो, मजा आ जागा तुमको चमा क्या, चलिए अब अगला सवाल question आप करेंगे बेंजीन को N-N-Dymethyl-Aniline में कैसे convert करेंगे यह बेंजीन है बेंजीन को मैं N-N-Dymethyl-Aniline में convert करना चाती हूँ खुच से सोचेंगे और मैं देखना चाती हूँ answers in the chats हम aldehyde ketone के chart जहां शिर्स base है यह सब हमेशा याद नहीं रहते तो कल तो जब मैंने aldehyde ketone कराया था बहुती तसल्ली से कराया था बहुती तसल्ली से वहाँ तो रट्टे ही नहीं मरवाई ना मैंने पहले ammonia फिर ammonia के 1H को हटा दो R-group amine के साथ reaction करो फिर hydroxyl amine के साथ hydrazine के साथ 2,4-dynitrofenyl hydrazine क्या कहते है सेभी कार्बजाई ये साथ ही तो है order में learn order में समझोगे तो याद रह जाएंगे चलो करके दिखाओ बेंजीन को N-N-Dymethyl ठीक है मैं डिबालेच का reaction आपने पढ़ाया हाँ हाँ डिबालेच का ली कराया बेंजीन को N-N-Dymethyl तु देखो सोचोगे कैसे अच्छा मैं एक और चीज़ करूँगी conversion की पूरी हना पूरा one shot लूँगी conversion का और वो conversion तभी ली जाएगी जब एक बर organic हो जाएगी मज़दार conversion कराऊँगी बट पहले practice तुम करोगे मूठ आगे किसी भी session में आजो चलो भई माम conversion कराईगी सो conversion माम कराईगी तो माम के number आएगे तुम्हारे में आएगे पहले खुद homework करो तसल्ली से करो उसके बाद जिस दिन मैं conversion का session लोगी सब जरूर देखना बहुत मज़दार session होगा सोचेंगे क्या एफिएचल के साथ reduction करो अब जैसी तो एफिएचल लिख रहो तो सोचो एफिएचल टू बनेगा उसकी hydrolysis करेंगे तो हिएचल लिए इसलिए एफिएचल के साथ reaction अच्छी होती है क्यों क्योंकि हैचल तो बनता ही चला जाएगा reaction में तो मेरे पास बन जाएगा NH2 फिर NH2 बन गया एनिलीन बन गया फिर क्या में इसकी reaction CH3 CL के साथ reaction करा सकती हो हंजी ये निकलेगा तो दो मोल के साथ reaction करा लेना क्या बन गया एनेंडाई मिथाइल एनिलीन चमका सबको ठीक है हाँ बस यही करना था दिमाग लगाना था और तो क्या ही है चलो भाईया फिजिकल प्रॉपर्टीज जेई नीट वाले बच्चे सुरक्षित तरीके से बोर्ड पर देखे यहां से सवाल बहुत बनता है स्टेट बोर्ड में तो है चोटे मोटे अजीब से होते है गैस होती है, हलके होते है बगर बहुत ही गंदी सी स्मेल होती है प्राइमरी अमीन्स विद थ्री और मोर कार्बन आटम आ लिक्विड एंड स्टिल हाईयर वन्स आर सॉलिड अनिलीन और अराइल अमीन्स यूजुली कलरलेस अनिलीन वैसे तो कलरलेस होता है बट गेट कलरड और स्टोरेज ड्यू टू एटमोस्फरिक ऑक्सिडेशन हवा में उसकी ऑक्सिडेशन हो जाती है इसकी वज़े से अनिलीन का कलर आ जाता है ये तुम्हारा एसर्शन रीजन का सवाल है स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू का सवाल है वन मारकर सवाल है यही से बनेगे क्यारा लोवर एलीफेटिक अमीन आर सॉल्यूबल इन वाटर जो लोवर एलीफेटिक अमीन है जैसे आर एनेच टू हो गया यह पानी में soluble है क्यों होगा क्योंकि hydrogen bonding है because they can form hydrogen bond with water molecule however जैसे जैसे बड़े होते जाओगे size बड़ा हो जाएगा जिसकी वज़े से hydrophobic character बड़ेगा hydrophobic character के बढ़ने की वज़े से क्या तुमको ये बात चमक रही है कि ma'am उनकी solubility पानी में कम हो जाएगी ये सब बखवास नहीं पढ़नी आगे देखो you may remember that alcohol are more polar than amines alcohol में oxygen है और carbon है amines में nitrogen और carbon है carbon और oxygen का जो polarity है जो difference in electronegativity है ज़ादा है इसलिए alcohol ज़ादा polar है इसलिए alcohol पानी में ज़ादा मिला कर पिया जाता है तुम्हें पता है ये शराब को बंदा पानी में मिला मिला के पी रहे है and form stronger intermolecular hydrogen bonds than amines आगे देखो this intermolecular association is more in primary amines than in secondary amines ये दो मिनट छोड़ो अभी आगे समझाते हूं मान लो तुम primary, secondary, tertiary amines उठाओ तो primary amines क्या है R-NH2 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 तो तुम्हें दिख रहा है कि कितने सारे hydrogen bonds बनेंगे मतलब जितने जितने hydrogen है उतनी अच्छी hydrogen bonding होगी तो primary amines के अंदर क्योंकि hydrogen जादा है इसलिए जादा hydrogen bonding है तो hydrogen bonding primary में जादा फिट secondary में फिट tertiary में यह simple सी कहानी इन्होंने दे रखी थी सबाफ कर दा save file बहुत ही बढ़िया तो जैसा कि हमने promise किया था 50 में से 20 पन्ने हम बढ़िया तरीके से कर चुके हैं अब हम 30 पन्ने 30 पन्ने का target लेंगे जो की आएगा कहाँ पर जो की आएगा यह star वाला ठीक है उपर डबाए नीचे star है याद रखेंगे उपर डबाए नीचे star है तो यहाँ पर रुकेंगे अगले 10 पन्नों के बाद तब तक मैं अच्छा और पढ़ा देती हूँ ठीक है हां जी देखो अब यह table यार अपने आप में मतलब कता ही अच्छी table है मुझे नहीं बदा बढ़ यह बहुत प्यारी table है कुछ compounds दे रखें जिनके molar mass same है अपको यह मत कहाँ दा ना 72 less होता है 73 से 74 जादा होता है इनको similar ही कहेंगे ठीक है हमारे लिए similar molar mass है देखो मेरे पास मुझे क्या लिखना है मुझे compound के boiling point का idea ले देख तर्शरी अमीन तर्शरी में क्या है एक दो एन है एक और एक फिर है simple मेरे पास C2H5 CH और CH2 यह देखो एक दो इस carbon पर दो methyl है और एक last में है alcohol कोई मुझे देखते ही कहें चलो इनका boiling point बताओ मैं दिमाग में सोचके कहूँगी कि मैं देखो alcohol के अंदर सबसे तगड़ी intermolecular hydrogen bonding होते है क्योंकि electro negativity difference जाद है कुछ भी कहो सबसे जादा boiling point होगा alcohol का 350, 329, 310, 300, 390 क्या ये बात समझते हैं alcohol का सबसे जादा फिर मैंने का मैं ये बेकार जा समझ रहे हैं ये क्या है butane है isobutane है ये तो बेकार है इसके अंदर कोई polarity नहीं इसका सबसे कम होना जाए इन तीनों का फिर जादा होगा क्योंकि still dipole dipole attraction है तो सबसे कम 300 किसका होगा butane का ये भी खतम है अब मैंने का चलो primary, secondary, tertiary में देखते हैं क्योंकि primary में दो hydrogen है तो जादा extensive hydrogen bonding है secondary में hydrogen कम है hydrogen कम तो hydrogen bonding कम tertiary में एक ही hydrogen भी नहीं है तो सबसे कम hydrogen bonding होगी तो इन तीनों में से सबसे जादा 350 इसका फिर 329 इसका 310 इसका बात खतम ये सवाल paper में आता है arrange the following ABCD होता है कौन सा सबसे maximum boiling point है ठीक है ये हो गया ठीक है तो इतना समय तुम्हारा चला जाएगा इस समय को यूटिलाइस करो और ऐसा नहीं है कि बोर्ट में नंबर लाना बहुत मुश्किल है ऐसा नहीं है अगर कोई dummy student भी है जिसने आज तक NCRT खोल के नहीं देखी आज तक बोर्ट के लिए नहीं पड़ा अगर तुम time को manage करके पढ़ रहे हो तुम 50% time boards को दो 50% time j mains को दो तब भी तुम्हारे boards में अच्छे number आजेंगे कौन सा तुम्हें chemistry में 100 number लाके जंडे काडने क्या ज़रूरत है 100 number की chemistry में क्या मिलेगा तुम्हें इससे अच्छा 99 percentile j main में लेके आओ इसमें 85 number लेओ 82 number लेओ chemistry में 100 में से that works, that works very nicely board के number तुम्हें किसी को दिखाने के कोई काम नी आएंगे ठीक है उसका कोई फादा नहीं है अच्छे number लाने चाहिए आ रहे हैं तो ज़रूर लाने चाहिए मगर ऐसा नहीं होना चाहिए कि बोर्ट में 95 लाने के चक्कर में हम मेंस पर कॉम्प्रोमाइस कर रहे हैं कॉलेज मेंस के स्कोर से मिलेगा बोर्ट के स्कोर से नहीं मिलेगा यह याद रखना अंटिल एलनले सुम B.S.C. या M.S.C. आगे करने की सोच रहो if you are going for engineering और you are going for medical college तो boards important नहीं है तुम्हारे लिए तुम्हारे paper का score important है सामने देखिए चलो भाई physical properties हमारी निपट चुकी है मुबार्खे हो तवानू ठीक है मुबार्खे हो physical properties complete हो चुकी है chemical properties पे आते है chemical properties में मैं आपको एक simple सी चीज बताती हूँ धिहान से देखना धिहान से सुनना सबसे पहला सवाल कल मैं बता लिए कल हमारा जो booster बाच है उसके अंदर हमारा general organic chemistry का paper discussion होगा हना practice sheet discussion तुम मानोगे नी मैंने 25 सवालों की sheet बनाई है 25 में से कम से कम 5 सवाल मैंने basic character के रखे है क्योंकि surety से basic character का सवाल paper में आता है ठीक है चाहे वो आपका CBSC हो चाहे नीट हो जाई जही हो मैं लग यह basic character इतना important है तो सामने देखो क्या रहा है अगर आपके पास एक RNH2 है यह primary amine आप इसकी reaction कल को HX के साथ कराए HX एक acid है acid का क्या काम होता है acid का काम होता है proton देना तो it is a proton donor अब NH2 इस H plus पे attack करेगा क्या बन जाएगा RNH3 positive X minus तो क्योंकि primary amine HX के साथ reaction करता है HX एक acid है तो क्या मैं कह सकती हूँ कि RNH2 एक base की तरह behave कर रहा है similarly अगर आप aniline की reaction HCl के साथ कराते तो क्या बनेगा anilineum chloride इन दोनों reaction से यह साबित होता है कि RNH2 या aniline these are bases यह अच्छे ठीक ठाक base है आगे देखो हमने यह reaction अलरी मैंने आपको पढ़ा दी अभी पांच मिनट पहले पढ़ाई थी अब ध्याद से देखे कह रहे हैं जो amine के salts होते हैं these are soluble in water and NH3 positive x minus पानी में soluble है क्योंकि इनके अंदर ketion anion है but these are insoluble in organic solvents like ether क्योंकि इनके अंदर ionic character है और आपको पता है like dissolve like होता इसलिए ये पानी में soluble है मगर ether में insoluble है this reaction is the basis for the separation of amines from non-basic organic compounds insoluble in water मेरी बात ध्यान से सुनना amines हमारे ऐसे basic compound है amines are basic organic compound जो salt बना के पानी में soluble हो जाते है मालो मेरे पास एक ऐसा organic का compound है जो basic नहीं है तो amines को ऐसे compound से separate करने के लिए यही trick काम आती है क्या trick थी trick यह है कि amines का पहले salt बनवा दो salt पानी में soluble है और अगर salt पानी में soluble है तो देखो rnh2 आपने अलग कर लिया और जो भी compound ऐसे थे जो पानी में soluble नहीं है वो separate हो जाएंगे तो यह निकी सी line लिखी हुए NCRT में और यह practical organic chemistry के नाम पे आपसे paper में पूछ ली जाती है line तो NCRT की थी समझ रहे हो और देखो क्या अच्छा अब आपको मैं थोड़ा सा basic character जो NCRT में दे रखा है इन्होंने अपने तरीके से दिया मैं अपने तरीके से बताती हूँ मेरी बात सुनो बच्चे base कौन होता है base उसको कहते है जो electron rich है जिसके पास electrons है और जो अपने electron pair को donate कर सके electron pair donor को कहते है base for example जैसे मेरे पास है R NH2 R NH2 इसकी reaction इन्होंने किस से कराई पानी से पानी मतलब H plus और OH minus मैंने का ये जा करके H plus पे attack करेगा तो R NH2 ने जा के H plus को electron pair दिये तो ये खुद किस में convert हो गया R NH3 positive और OH minus तो क्या ये reaction आपको R NH2 का basic nature show करता है करता है अब इसका equilibrium constant लिखो क्या हो जाएगा R NH3 पे positive मतलब पहले products की concentration reactant की concentration यही होता ना divided by reactant की concentration अब मेरी बात सुनो इसको हम अगर आपने chemical equilibrium आईनिक equilibrium धंक से पड़ा था ये K equilibrium है फिर इस water को आप left hand side पे ले जाओगे तो K equilibrium into water एक नया equilibrium constant बनेगा जिसको KB बोलते है KB मतलब R NH3 positive into OH minus की concentration divided by R NH2 वैसे तो ये chemical और आईनिक equilibrium की कहानी है जो यहाँ पर नहीं करनी चाहिए तिर भी मैं करा रही हूँ क्योंकि NCRT में दे रखी मेरे लिए मुक्ती बात ये है important बात ये है ध्यान से सुनना अगर किसी का KB जादा है तो वो base जादा अच्छा होगा KB जादा होने का मतलब PKB कम तो क्या बोला मैंने KB जादा PKB कम basic जादा अगर किसी base का KB जादा है यानि कि उसका PKB कम होगा उसका basic character जादा बाइद वे जिनको नहीं पता PKB क्या होता है minus log of KB PKB क्या है minus log of KB ये तो NCRT में जो भी चीज़े दे रखी थी मैंने आपको समझाई अब मेरे लिए सबसे important चीज़ है ये table बलाब ये table इतनी प्यारी है मैं तुम्हें क्या बताऊ पहले table को समझते हैं और इसी table से आपके boards के neat के जेई के सवाल बनते हैं हर साल बनते हैं अभी भी बनेंगे मेरे पास है methylamine ये है CH3 NH2 अच्छा ये table पे आने की बजाए पहले मैं थोड़ा सा अपने सलीके से आपको ये समझाने की कोशिश करती हूँ उसके बाद I will tell you कि table में क्या दे रखा है थोड़ा सा मुझे एक page और add करने दो ठीके let me add two pages new slide new slide चलो मैं आपको पहले अपने सलीके से समझाने की कोशिश करती हूँ ध्यान से देखना बच्चे एक अच्छा base वो होता है better base कौन होता है good base कौन होता है जिसके पास electron rich होते है जो electron rich होता है वो ही तो दूसरे को H plus बलब किसी H plus को electron देगा मान लो मेरे पास है tertiary amine मेरे पास है secondary amine primary amine और मेरे पास है ammonia ध्यान से देखना tertiary amine मतलब मान लो मेरे पास है R, N, R यह lone pair मेरे पास है R, N, R यहाँ पर H है lone pair R, N, H, H यहाँ पर है lone pair और यह है N, H, H, H यहाँ पर है lone pair ध्यान से सुनिएगा बच्छे अगर मैं reaction करा रही हूँ gaseous face gaseous face का मतलब हमारे सारे के सारे molecules एक दूसरे से क्या हैं काफी दूर दूर gaseous reaction मतलब all the molecules are far away from each other हाना तो देखो R group क्या करेगा ये inductive effect की वज़े से electron देगा ये भी देगा ये भी देगा यानि की lone pair की जो electron density है वो बढ़ जाएगी अगर मैं secondary amine की बात करूँ तो यहां electron देने वाले केवल दो ही group है primary amine में electron देने वाला एक ही group है और ammonia में electron देने वाला कोई भी group नहीं है तो क्या आपको समझ आ रहा है कि tertiary electron rich है इसी लिए tertiary वाला H प्लस पे जाके मज़ेदार तरीके से attack कर सकता है gaseous face में सब एक दूसरे से दूर दूर है उनको आपस में कोई एक दूसरे के साथ connection नहीं है तो अगर मैं gaseous face की बात करती हूँ and if I talk about the order of basic city basis city नहीं basis के लिए acidity होती है acids के लिए basic city होती है छोड़ो if I talk about basic strength basic strength के बारे में मैं बात करूँगी तो मेरा answer आना चाहिए tertiary सबसे बढ़िया फिर secondary फिर primary फिर ammonia ये कहानी तब तक अच्छी लगती है जब तक आप gaseous reaction gaseous face की बात कर रहे हो अगर आप बात करते हो aqueous face में aqueous face में मेरी बात सुनो ये जो आपने reaction लिखी ना kb, pkb ये सारी चीज़े valid होती है अगर आपने किसी चीज़ को पानी में dissolve किया है तो ये जो table आ रही है ना देखो ये उपर ncrt में लिखा होता है this is an aqueous face ये हम नहीं देखते है हमें लगता pkb, pkb तो ncrt तो गलत है, ncrt गलत नहीं है उन्होंने clear दे रखा है कि ये जो pkb values है वो हमने aqueous face के लिए दी है तो जब आ aqueous face की बात करते हो तो बड़े सारे orders देखने होते हैं सबसे पहला order है electron density electron density आपने बिलकुल सही कहा क्योंकि electron density tertiary में जादा है, फिर secondary में फिर primary में, जिसकी वज़े से जो basic strength होनी चाहिए वो आप इनसान को लगेगा tertiary, जादा, secondary, फिर primary फिर harmonिया, बिलकुल सही सोचा आपने, जो सोचा सही है मगर अब problem क्या होती है अगर मैं aqueous solution की बात करती हूँ यानि कि मैंने liquid की बात करी पानी की बात करूँगी तो पानी में तो hydrogen bonding भी है, तो suppose करो अगर R3N ने 1H plus को accept किया उसने अपना loan pair दिया मेरे पास क्या बनेगा? R3NH positive, अगर R2NH ने एक electron को अपना electron pair दिया तो क्या बनेगा? R2NH positive, अगर RNH2 ने अपना 1H plus दिया इसने तो क्या बन जागा? RNH positive, और अगर ammonia ने H plus पे attack हमारा तो क्या बनेगा? NH4 positive, ध्यान से सुनना, क्या ये बात आपको थोड़ी सी भी चमकती है कि मैं पानी के अंदर तो hydrogen bond होगा? अगर hydrogen bond होगा, तो सुनो मेरी बात, जितने जादा hydrogen होगे उतनी hydrogen bonding जाद होगी तो tertiary के case में hydrogen bonding सबसे least होगी secondary के case में hydrogen bonding फिर भी ठीक ठाक होगी primary के case में hydrogen bonding और better होगी और NH4 positive मतलब ammonia के case में तो कितनी बढ़िया hydrogen bonding होगी? आपका conjugate base कितना stable बनेगा अगर आपने simple ammonia के साथ reaction कराई? तो अगर मैं बात करती हूँ second factor की, second factor मतलब hydrogen bonding तो hydrogen bond बनने की वज़े से मैं कहूंगी primary जादा अच्छा होना चाहिए secondary फिर tertiary और primary से भी अच्छा होना चाहिए ammonia ammonia should be greater than primary should be greater than secondary should be greater than tertiary हाना? तो ये क्या हो गया? aqueous face में तो ये अलग कहा रहा है ये अलग कहा रहा है moreover aqueous face में steric hindrance आ जाती है steric hindrance की वज़े से देखो अगर आप steric hindrance की वज़े से देखो तो tertiary कम basic होना चाहिए secondary जादा, primary जादा ammonia और जादा अच्छा base होना चाहिए तो इस पूरे जाल मोल के चकर में हाना? ये हमने पूरी जाल मूरी बना दी इसकी इस पूरे जाल मूरी के चकर में होता क्या है? finally, हम आपको कहते है कि values रटलो मैं नहीं कह रही NCRT खुद कहती है कि हम आपको यही गाइड़ अब तुम NCRT पढ़ो, देखो अब पढ़ते हैं, ठीक है? ये तो मैंने समझाया कह रहा है, besides inductive effect there are other factors like solvation effect steric hindrance, etc which affect the basic strength of amines कह रहा है, amines के basic strength को determine करने के लिए बहुत सारे factors involved है, और इसने कही line ये भी लिखी थी, मैंने आद देखा you may find some discrepancies while trying to interpret the KB values of abeats on the basis of plus I or minus I effect मैं अब खाली inductive effect के basis पे आप PKB values रट नहीं सकते you need to see solvation का क्या effect है, steric hindrance का क्या effect है hydrogen bonding का क्या effect है, इन सब का cumulative effect लेना होता है अब जो मैंने अपने देशी तरीके से बताया, उन्होंने यही सारी चीजे English में बता रखी है structure basic city by elk यह सारी इनोंने क्या कहते हैं, अपने तरीके से बता रखी है, यह मैंने आपको बता दिये, देखो यह इनोंने hydrogen bonding बना रखा है जो मैंने आपको बताया, that is everything is same, जो यहां पर लिखी हुई है अब मैं आपको एक shortcut बताती हूँ shortcut यह है मेरी बात बड़े ध्यान से सुनना यह देखो, हमारे पास है tertiary amine, हमारे पास है secondary हमारे पास है primary, हमारे पास है ammonia, अब tertiary amine में मैंने क्या लिया, R, N, R, R secondary में मैंने क्या लिया, R2, NH primary में मैंने क्या लिया, R, NH2 ammonia में मैंने क्या लिया, NH3 अब देखो, आप R ग्रुप को या तो इथाईल मान के चलोगे, या तो आप R ग्रुप को मिथाईल मान होगे बात खत्ब, इसके अलावा आज तक ना J.E. के पेपर में ना NEET के पेपर में, ना BORDS में ना ही J.E. Advance में कोई data related सवाल पूछा गया है दो data related सवाल है, एक इथाईल एक मिथाईल, देखो दोनों में, आप देखो gaseous face में तो दोनों का clear है, gaseous face में tertiary, secondary primary फिर methyl होगा, चाहे R group आपका इथाईल हो, चाहे R group methyl हो, जो मर्जियो उसमें कोई tension ने है, aqueous face में electron density भी important है hydrogen bonding भी important है, steric hindrance भी important है तो इनका cumulative effect हम देखते है cumulative effect ये कहता है मेरी बात ध्यान से सुनो, जो secondary है ना, वो दोनों में जादा होगा secondary अभी का basic character सबसे जादा है, अगर आपने लिया, इथाईल मोटा है, तो पहले आएगा 3, फिर आएगा 1, फिर आएगा ammonia, अगर आपने लिया methyl, मिथाईल मतलब छोटा तो पहले आएगा 1, फिर आएगा 3, फिर आएगा ammonia, तो मैं आपको यह सब बच्चों को बोलूँगी 231, इथाईल के लिए है 213, मिथाईल के लिए है यह बात रटलो, याद कर लो यह direct सवाल आपके बोल्ट में भी आता है direct का direct सवाल mains में भी आता है नीट में भी आता है, तो देख लो इथाईल के केस में secondary जादा, फिर tertiary, फिर primary फिर ammonia, मिथाईल के केस में आपको दिखा गया secondary जादा, फिर primary, फिर tertiary और फिर ammonia ऐसा क्यों आया? ऐसा इसलिए आया, क्यूंकि एक के केस में steric hindrance जीत गया, और डूसरे के केस में hydrogen bonding जीत गया, तो इन तीनों का, तीनों एफेक्स का cumulative जो result आया है, वो यही है तो मैं हर साल अपने बच्चों गयती हूँ कि याद रख लो, ये डारेक्ट पेपर में आता है तो 2, 31 3 पहले आयेगा किस में इथाईल में, क्यूंकि इथाईल बढ़ा है 2, 1, 3, 1 पहले किस में आएगा मिथाईल में, क्यूंकि मिथाईल छोटा है तो यहां तक आपको सारी चीजें चमक गई समझ आ गया तो बताओ ठीक है, सॉरी माम फॉर स्पैमिंग इन प्रीवियस सेशन आई प्रेय टू गौड कि मैं मर जाओ, कैसी बाते करो यार और ऐसी बाते मत लिखा करो यार, चैट में, मत लिखा करो, ठीक है चिल मारो, पढ़ाई करो यार, टीचर को एक सबसे अच्छी चीज़ दो तुम एक टीचर को दे सकते हो, वो है अपनी कंसिस्टेंट महनत, बलब टीचर मुझे और तुम लोग से क्या चाहिए, तुम कुछ सोचे मैं तुम से क्या डिमांड कर सकती हूँ, मैं तो तुम मेंसे किसी एक भी बच्चे को पर्सनली नहीं जानती ऐसा तो है नहीं कि ओफलाइन कोचिंग है तुम रोज आओगे, मैं तुम्हारे पेरेंट्स को जानती हूँ, मैं बस एक कैमरा को पढ़ा रही हूँ बस कैमरा को मैं इतनी शुद्दत से पढ़ाती हूँ कि मेरे को अपने कैमरा में सारे ऐसे बस ऐसी दिखता है कि ये क्लास है, क्लास में बहुत सारे बच्चे बैठे है और मैं कैमरा को पढ़ा रही हूँ, तो मेरे लिए मेरा कैमरा सबसे बढ़िया स्टूडेंट है तो मेरे लिए यार सबसे बैस चीज क्या है कि मेरे बच्चे जो चीज कही जा रही हो इसको फॉलो करो बस अगर फॉलो कर रहे हो तो तुम्हारा रिजल्ट अच्छा आएगा बच्चे का सेलेक्शन तभी होता है जब बच्चा खुद महनत कर रहा है तो इफ यू आर विलिंग कि तुम्हारा सेलेक्शन हो इफ यू आर विलिंग कि भाई ठीक है अब तुम देखो न बोर्ड एक्जाम्स क्या इट इस नॉट एजी कप अफ टी इस नॉट लाइट वो क अधंग से करोगे आपको अच्छा लगेगा ठीक है चलो डान मैं मैं आपसे पढ़ना चाहता हूं मेंस के लिए बट मेरा बोर्ड है पता कितने सारे बच्चे मेंस के लिए पढ़ रहे हैं और उनका बोर्ड है इसलिए कह रही हूँ इस वाल अबाउट मानेजमेंट अगर एक दिन मेरी क्लास चालू है तो फिर मैं 11 बजे सेशन स्टार्ट करूँ तो कई बार 3 बज तक खतम नहीं होता फिर मुझे क्वालिटी में कॉंप्रोमाइस करना पड़ेगा जल्दबाजी में भगाना पड़ेगा तो मैंने सोचा कि जैसे ही मेरी क्लास खतम होगी फिर मैं पांच बजे आपकी क्लास ले लूगी इसलिए मैंने आपकी क्लास का टाइम चेंज कर दिया तो अब मेरे ही बैच के बच्चे ठीक है जो अभी निशान सर की क्लास में है वो यह बोल रहे है मैं हम आपने पांच बजे क्लास लगाई है हमारी तो लाइव क्लास सर की है तो ह आते चलते हैं, तो 10 के कराओ, फिर 10 से 20 पर जाएंगे, 30 पर जाएंगे, फिर एक दिर आग लगा देंगे, अब चैनल को नहीं, मतलब एक दब, बढ़िया गर देंगे, ठीक है, चलो, दैन, यहां तक कहानी सबको चमक गई, अब, अब एक नया सवाल है, क्या रहें, अमोनिय वर्सिज अराइल अमीन में बताओ, कौन सा जादा अच्छा बेसिक है, मैंने का देखो, अमोनिया का मतलब है NH3, अराइल अमीन का मतलब है, बेंजीन पे NH2, अब मैं एक जेनरली स्टोरी सुनाती हूँ, देखो, मान लो, मेरे पास यह H प्लस आया, मान लो, यह मैं हूँ, ठीक है, मान लो, यह मैं हूँ, और मेरे पास 10 करोड है, मेरे पास 10 करोड नहीं है, यह बस मैं एक एक एग्जामपल लेती हूँ, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है, का वाव, किसे दिन मेरे पास 10 करोड है, मेरे पास नहीं है, मान लो, मेरे पास 10 करोड है, और मैंने अप ने घर के बेड़ में 10 करोड रुपे चुपा रखे हैं ठीक है वर्सेज मालो ये मैं हूँ ठीक है मेरे पास 10 करोड रुपे हैं मगर मैंने 10 करोड रुपे थोड़े से 10 करोड में से मैंने 2 करोड अपनी सासू मा को दे रखे हैं सासू मा को दे रखे हैं ठीक है मैंने 2 करोड अपने मम्मी को दे रखे हैं, मेरी मम्मा को दे रखे हैं, मैंने 2 करोड अपने पती देव को दे रखे हैं, ठीक है, मैंने 2 करोड अपने भाई को दे रखे हैं, कोई बच गया, मैंने 2 करोड चलो मेरे पास है, कोई 2 करोड तो मैं रखे लूँ, क्या हो गया, ठीक है, अब मु को फट हो जागे हैं एक्वटा से एक नीडी है जिसको मेरे को दस करोड देने हैं betas करोड एक ही जगह पे पड़े मैं उसको उठा के दे सकती हूँ ना on the other hand मालो मैं resonance stabilized हूँ देख रहे हो कितनी बड़िया हूँ मैं दो करोड यहां पे पड़े दो करोड यहां पड़े दो करोड यहां पड़े अगर मैंने अपने सारी इलेक्ट्रोनों को छुपा के रख रखा है already resonance में है तो मेरे पास तो electron available ही नहीं है इनको बोलते डी-localized electron तो भाईया जब मेरे पास available ही नहीं है मैं कहां से attack करूँ तो मुझे सारी की सारी चीजे सेम यहां पर बताई है मैं चलो अब एक बड़िया सा सवाल अब एक सवाल तुम करके दिखाऊगे मेरे पास NH3 है मेरे पास एक और NH3 है अब आप मुझे NH2 सॉरी NH2 है NH2 है यहां मेरे पास नाइटरो ग्रूप है यहां मेरे पास OCH3 ग्रूप है जल्दी से बताओ दोनों में से ज्यादा अच्छा बेस कौन है A या B दोनों में से ज्यादा अच्छा बेस कौन है A या B मैं प्लीज अल्सओ बिंग यह डिलिट शैप्टर इस टेरिं बिट सलीबस अभी डिलीटिटिइट अप्टर इस धालए दोनों में ठिक है पहले भी आया था यह concept के mystery की वन्षा यही concept है मेरे mystery तो बढ़ा रही हूं यार कौन सा daily life example बढ़ा रही हूं नुम को बताओ A या B मेंसे A या B मेंसे फटाक से बताओ कौन सा जादा अच्छा बेस कौन सा A B कि मैंने क्या का था तुम अगर electron देना चाहते हो तो तुम्हारे पास बहुत्गी सब्सक्त्रवा बढ़ााब उस बढ़ाब दस करोड रुपे बैड्य पर छुपा कर रखे है मगर सफुमा अशी है लोक लगा रखा और चाबिक इसके बास सासुमा के पास यह नाइट्रो ग्रूप ऐसी ही सासुमा है भाईजा भी इलेक्ट्रोन खीच के रखता है आप इने पास कहा दे के देखो जाओ तुम दे के देखो किसको दोगे चोर भी सोचे कहां जाऊ मैं ऐसी सासुमा इनके घर मे तो यह देने को नाइट्रो ग्रूप इतना इलेक्ट्रोन खीचेगा कि इसका लोन पेर वहां जाई गए यहां पर अब इसकी सासुमा खुद ही ऐसी क्यारी मेरे पास अल्डिटी 20 करोड है जा बेटा ले जा तो वो देगा ना वो इसकी इलेक्रोन डेंसिटी बढ़ाएग आगे बढ़िया आगे काम करते हैं कहरें अरेंज दुबारा बोल यह तुम्हारे पेपर में सवाल आएगा हार्ट भी बना देती हूं चलो मुझे इसी खुशी में हरे रंग के हार्ट चैट पे दिख जाने चाहिए ठीक है ना आइनीड ग्रीन कलर के हार्ट सिंद चैट से कि बढ़ेगी तुम्हें पता है मैम है बहुत ही जिद्धी ठीक है तो ग्रीन कलर के हाठ्स चैट सेक्शन में आजेने चीए क्योंकि यह सवाल पेपर में आएगा तो ग्रीन कलर के हार्ट साजय हैं हम ऐसे हैं थोड़े हम इसी टाइप के हैं हमें हाट्स हाइफ एफाइफ अपनी सासुमा से घ्रीन कलर का हाट देने में सिफ जान वी आ गया यह बाकी तो सब सोव पड़े हैं बाइया उठो सोव मत क्लास में ठीक है यह वही ना बात मैरे को पूरी ठीक है मेरे को यही चीज अच्छी लगती है एक दम मलब ग्रीन ग्रीन कलर के हार्ट सारे एक अलग अच्छन लिखी हुए है बट आपको विश्वास शायद ना हो ठीक है क्या यह वही पन्ना नहीं जब हमें ब्रेक लेना था मगर अब हम यह पन्ना कर लेंगे फिर ब्रेक लेंगे असाइलेशन रियक्शन यह कैसी रियक्शन है जो आपके पेपर में ना मतलब रिपीट ब पर उठालो यह रियक्शन पूछते जरूर है देखो क्या है क्या रहा है एलिफेटिक और अरोमाटिक प्राइमरी और सेकेंडरी अमीन्स यह रियक्ट विद असेड क्लोराइड एन हाइडराइड और एस्टर्स बाइन नूक्लियोफिलिक सब्स्टिटूशन रियक्शन इ तोड़ी दिन पहले भी बताया था असाइल गुरूप असाइलेशन एसाइलेशन बोल दो आर सी ओ का एड़ोना एसाइलेशन कराता है अब जितने भी बोल्ट वाले बच्चे हैं आपने बोल्ट के सैंपल पेपर में यह सवाल देखा होगा और बताती हूँ जितने हमारे J.S.P.R.E.N.S. हैं उन्होंने यही सवाल एसर्शन वीजन में देखा होगा सेम टू सेम सवाल है क्या ध्यान से देखो माल लो मेरे पास हम ऐसे करते हैं माल लो मेरे पास R.N.H.2 है प्राइमरी अमीन है और मैं इसकी रियक्शन करा रहे हूँ CH3 COCL के साथ इसके साथ CH3 COCL टेंशन नहीं लेनी है यह आएगा अटाक मारेगा ऊपर जाएगा थपड बारेगा उठाएगा इसको क्या बन जाएगा R.N.H.2 पे पॉजिटिव C.O.-C.L. और यहाँ CH3 एक करके दिखा रही हूँ बाकी तुब आ जाएगे यह नीचे आएगा C.L.- को धका मारेगा C.L.- अपने साथ H को ले जाएगा क्या बन जाएगा R.N.H.C.O.C.H.3 भाईया प्रॉब्लम यह है कि यहाँ पर H.C.L. निकल रहा है अब H.C.L. को हमें बाहर निकालना है H.C.L. को बाहर निकालने के लिए मेरे को बेस डालना पड़ेगा इसलिए रियक्शन जेनरली हम पिरिडीन की प्रेजन्स में कराते है शॉटकट बता रही हूँ आपके पास है R.N.H.C.H.3.C.O.C.L. के साथ रियक्शन कराओगे यहाँ से H निकालो यहाँ से C.L. निकालो बन गया आगे देखो यहाँ पर C.6.H.5.N.H.2 है और देखो पहले मैंने रियक्शन कराओगे असाइल हैलाइड के साथ यह सब को चमक जाती है अब मैंने सेम रियक्शन कराओगे एन हाइड्राइड के साथ सब कुछ सेम होगा everything remains the same H को हटाओ CH3CO group को यहाँ लगाओ और acetic acid निकल जाएगा दिख रहा है acetic acid निकल गया सब कुछ बढ़िया चल रहा था कोई दिक्कत नहीं आई last में इन्होंने एक छोटी सी चीज लिख दी यहाँ से सवाल उठाके पूछते हैं क्या रहे amines also react with benzoyl chloride अब सम चमकता ही नहीं है benzoyl chloride क्या होता है benzene पे C6H5COCl इसको बोलते है benzoyl chloride और इसकी mithenamine के साथ reaction करो कुछ नहीं करना है यहाँ का C-R निकालो यहाँ का H निकालो तो निकल गया C6H5 C6H5CONHCH3 N-methylbenzamide इसी का नाम पूछता है वो C6H5CO है ना मेरे पास बन गया इसकी मैंने किसके साथ reaction करा है CH3 NH2 के साथ तो यहाँ से H निकालो यहाँ से यह निकालो क्या बन गया NHCH3 तो देखो यह क्या बना जल्दी से बताओ यह क्या था benzoic acid benzoic acid से ammonia की reaction benzamide और N पे methyl तो नाम हो गया N-methylbenzamide यहीं नहीं पता हो था N-methylbenzamide यह नहीं चमकता चमक गया सबको अब यह भी clear हो गया अब हम अगले पन्ने पर आ जाते हैं अगला पन्ना भी हमारे दिल के बहुत करीब है आपके पेपर में कई बार ऐसा पूछा जाता है कि आपके पास primary amine है secondary amine है इनको distinguish करो primary, secondary, tertiary amine है इनको distinguish करो तो मैं आपको एक reaction बताती हूँ reaction का नाम है carbyle amine reaction इसी को isocyanide test के नाम से जानते है carbyle amine या फिर isocyanide test mechanism J और NEET में है mechanism is not there in boards ठीक है ना state board में ना CBSE board में mechanism नहीं है बट क्या है reaction वो मैं आपको समझाती हूँ आपने लिया RNH2 आप इसकी reaction कराएंगे chloroform के साथ in the presence of a base पर आपको बताती हूँ ये convert हो जाएगा RN triple bond C isocyanide में convert हो जाएगा ये जो isocyanide है ये बहुत ही गद्धी बदबुदार smell वाला होता है खेर आज अगर मुझे isocyanide की smell सुंगा भी दी जाए तो कुछ ली होगा क्योंकि बेरा नाक इतना बंद हो चुका है ये है हमारा isocyanide जो की कते ही foul smelling है इतना गंदा smell का compound होता है कि जब मालो आपने isocyanide test करा इतनी गंदी बदबु निकली आपने का हंजी भईया primary amine है अब मैं आपको इस reaction का किस तरीके का J-neet में सवाल आता है versus boards में सवाल आता है वो बताती हूँ J-neet का सवाल आता है isocyanide test में एक मोल आर नहींच्टू की reaction कितने मोल कोह रिक्वाइड होते है तो answer आ गया 3 मोल कोह रिक्वाइड होते है ये reaction के साथ reaction करके सबसे पहले CCL-3 माइनस बनाती है मतलब कार्बन पे 3 क्लोरीन है एक negative अब ये क्लोरीन से बरदाश नहीं होता है वो pair of electron ले जाता है क्या बनाता है CCL-2 इसको बोलते है डाई क्लोरो कार्बीन क्या बोलते है डाई क्लोरो कार्बीन हमारी अब ये दो और reactions है हमारी reactions दे रखी है with nitrous acid ठीक है ये 2-3 पन्ने बहुत important है ये 2-3 पन्ने खूब important है उसके बाद तो फिर असान ये आ गया डाईजोनियम सॉल्ट ये सबसे असान topic है बढ़ ये 2-3 पन्ने बहुत important है ज्यान से दिखो अगर आपके पास आर एनेच टू है प्राइमरी अमीन प्राइमरी अमीन है एली फैटिक है अरोमाटिक नहीं है एली फैटिक है अगर आपने इसकी nitrous acid के साथ reaction कराई अब मैं आपको बता देती हूँ nitrous acid एक बहुती unstable acid होता है यह ऐसे बोटल में पढ़ा नहीं होता कि बोटल खोली nitrous acid उडेल दिया ऐसा नहीं होता इसको हम जेनरली in situ बनाते है in situ मतलब reaction mixture के अंदर ही बनाते है तो हम इसको बनाते कैसे है हम लेते है NaNo2 और HCl जब आपने NaNo2-HCl दिया NaCl और HNo2 बन गया यही चीज़ उन्होंने लिखी है क्या रहा है primary aliphatic amines react with nitrous acid to form aliphatic disonium salt तो हमारे पस सबसे पहले क्या बनेगा R N2 plus Cl minus अब भाई यह इतने ज़्यादा unstable होते है ठीक है which is being unstable वो nitrogen gas को release कर देगा और alcohol में convert हो जागा पानी तो है ही आपके reaction mixture में यह इस पे attack मारेगा तो nitrogen gas निकल गी और क्या बनता है alcohol यह reaction आपको paper में पूछी जाती है कि मानलो कल को आपने ethile amine की इthena amine, propena amine isopropyl propena amine की reaction कराई nitrous acid के साथ तो क्या बनेगा isopropyl alcohol प्रोपाइल alcohol alcohol बनता है इसका reason यह है क्योंकि यह जो RN2 plus group है यह बहुत ही unstable है यह 5 मिनट के लिए भी weight नहीं करता phatak से तूट जाता है alcohol निकलती है हालाकि अगर आपने same to same reaction कराई इसके साथ aromatic amine के साथ आपने यहाँ NaNo2 डाला NaNo2 डाला HCl की presence में reaction आप 0 to 5 degree C में करा रहे है आपके पास बनेगा benzene disonium chloride benzene पे N2 plus Cl minus इसको बोलते है benzene disonium chloride इसकी आगे reactions क्या करानी है अभी 5-10 मिनट बात पढ़ेंगे जब हमारा यह पूरा काम निपड जाएगा अब मेरी बात ध्यान से सुनो NCRT का अगले पन्ने पे हम आगे पन्ने का नाम है reaction with aryl sulfonyl chloride आज से एक डेड़ साल पहले paper में सवाल आया J.E. की बात कर रहे हूँ सवाल यह था which out of the following is Hinsberg reagent बस यही सवाल था चार options दे रहे थे आपसे पूछा गया इन में से Hinsberg reagent ठीक है अरे कल फेरवेल है भाई साब फेरवेल तो बारवी कक्षा का अच्छा होता है मज़ा आया हो का साड़ी बड़ी पैन के जाएंगी लड़किया अना फेरवेल की याद मत दिला दो खैर मेरे को अपना बारवी का फेरवेल मेत कैने बहुत ही गंदे तरीके से याद है मल peacbat मैं गई नी की थी मुझे जितना याद है मैं फेरवेल में पता नहीं गई थी याद इन आरा मुझे पेपर था यादै हमारे स्कूल वालों ने फेरवेल तब रखा जब पेपर चल ररहा थे तो गंदी कहानी थी कल फेरवेल है हमारा, हाँ हमारा तो मुझे याद ही नी, बचब bety में में कुछ नहीं पता होता था ठीक है यार, कई बच्चे चिंता मत करना था, हाई यार, बाकी बच्चे ँजॉय कर रहे हैं हमने तो कभी फेरवेल के मजह हीनी लिए बहुत लंबी जिन्दगी है घबराओ मत आईटी जाओ जहां पर भी जिस भी medical college में जाओगे आईटी जाओगे तुम्हें मज़े आ जाएंगे यार farewell well well की tension मत करो चीक है चलो ध्यान से देखो 500 रुबे लिये थे 500 रुबे तो मैंने भी भर थे पैसे मैंने भी भर थे बट मैं गई नहीं थी farewell के दिल क्योंकि बहुत जोल था कुछ ऐसे था कि और मैं थी बहुती nerdy बच्ची तुम्हें पता ही है तुमने मेरी अगर कहानिया सुनी है तो तुम्हें पता होगा मैं बहुत nerdy बच्ची थी तो फेरवेल पे जाना तो दूर पैसे मैंने दिये थे मुझे याद है तो मैंने पिछले साल पैसे तो दिये थे जबर्दस्ती देने पड़ते तो मैं पता ही है डमी स्टूडेंट बिचारे अलगी होते हैं डमी स्टूडेंट के अलग कहानिय तमी वाले घबराते क्यों है अले पूरी लाइफ पढ़ी है फेरवेल में क्या है देखो अच्छी जगा तुमने देखो बारवी कर लो उसके बाद अच्छे कॉलेज में जाओगे पढ़ लो, यार, मेरा तबईत कराब है मान लो, बारवी करके अच्छे कॉलेज में जाओगे फिर जो चॉते साल में फेरवेल होती है, भाई वो अलग होती है जब तुम तीसरे साल में होते है और अपने सीनियरस को फेरवेल डेते हैं, वो अलग होती है जब तुम्हारी फेरवाल होती है, फिर तुम पालो तुमने जॉब जॉइन करी टिक है, जो तुम्हारी पहली कंपणी होगी, जहां पे तुम काम करोगे उसके बाद जबतुम एक कंपणी से दूसरी कमपनी में स्विच करो गए भाई अलग होती है तो उन फेरवेलों के भी मज़े लेने होता है कर बारवी की फेरवेल अच्छी होती है बट मेरे को experience नहीं है मैं नहीं गई थी मुझे याद नहीं रहा मतलब मुझे ऐसा है फोटो जान तो भेजदो फिर मैं ड्राइव में रखती हूँ कि भई उस तक मेरे पास फोन नी था मुझे याद है जब मुझे डिगरी मिली थी ना तब भी मेरे पास फोन नी था तो हमने बहला जिनोंने जो भी हमारे फ्रेंज सेकल में लोग थे समने फोटो फोटो खीची तो मैंने उनको काता, ड्राइव पे शेयर करदना, आज तक मेरे पस ड्राइव पे है, मला मेरे पस फोन नहीं था, उस ठीक है, आप तो एक्सेप्शनल बढ़ा रहे हों, नहीं कोई एक्सेप्शनल नहीं है, ध्याद से देखो, चलो, तेखो, यही सवाल आया था पेपर में, चार ओप्शन से क्या रहा है, इन्हों में से हिंस्बर्ग रियजेंट कौन है, अब बताओ यार, कितने प्यारे एंसी आटी वाले, बोल्ड में लिखके दे रहा है, हिंस्बर्ग रियजेंट का फॉर्मिला है, C6H5SO2Cl, अब जिनको नहीं पता, पहले मैं अपने तरीके से समझाऊंगी, C6H5SO2Cl, इसको बोलते है, हिंस्बर्ग रियजेंट, अब आपके पेपर में हिंस्बर्ग रियजेंट का कॉमन नेम पूछ ले, आयूपेक नेम पूछ ले, तो लिख देना, बेंजीन सलफोनिल क्लोराइड, C6H5SO2Cl, इसको हिंस्बर्ग रियजेंट बोलते होता क्या है, मानलो आपने R-NH2 की रियक्शन करी, रटना नहीं है, बहुत ही प्यारा टॉपिक है, C6H5SO2Cl के साथ, तो इतना तो चमक रहा है न, यहां से H निकालो, यहां से CL निकालो, क्या बन जाएगा, R-NH-S double bond O, double bond O benzene, अब ये compound, मतलब प्राइमरी अमीन, C6H5SO2Cl के साथ, रियक्शन कर लेगा, रियक्शन होने के बाद, आपको नजर आ रहे हैं कि यह वला जो हाइड्रोजन है, यह एसेडिक है, यानि कि अगर आप कल को इसको बेस के अंदर डालो, तो यह बेस में सॉल्यूबल हो जाएगा, क्योंकि आपका हाइड्रोजन एसेडिक है, हाइड्रोजन क्यों एसेडिक है, ध्यान से देखो, क्योंकि एक बार H+, निकलता है, तो यह जो एनायन बनेगा, यह बहुत ही प्यारा है, यह देखो कितना मढ़िया, रेजोनेंस टेबलाइजड है, तो प्राइमरी अमीन C6H5, SO2Cl के साथ रियक्शन भी करता है, जो प्रो तो पहले तो आपको पता ही है, H और Cl को निकाल दो, क्या बन जाएगा, R, N, R, यहाँ पर आजाएगा, S double bond हो, double bond हो, यह, और, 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 दिक्कत हो गई, क्या आपको नजर आ रहे, इसके अंदर तो कोई acidic hydrogen है ही नहीं, अगर इसके अंदर कोई acidic hydrogen नहीं है, तुम KOH में डा आती हूँ, tertiary amine की, R3, N, लेओ, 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 अब तो दिक्कत होगी, क्या दिक्कत होगी, मैं, यहाँ पर H E नहीं है, अगर H E नहीं है, तो HCl कैसे निकलेगा, मतलब tertiary amine reaction ही नहीं करता है, यह था distinction of primary, secondary, tertiary amine, देख लो, कह रहा है, the reaction of benzene sulfonyl chloride with primary amine, यह important है, देखो, इसको बोलते है, N-pethyl, N-pethyl, benzene sulfonyl chloride, पहले क्या था, benzene sulfonyl chloride, अब क्या बन गया, amide, तो क्या बन गया, benzene sulfonyl chloride, जो की NaOH में soluble है, alkaline में soluble है, कह रहा है, जब मैंने secondary amine की reaction करा, इसका नाम देखो, N-n-diethyl, benzene sulfonyl chloride, और tertiary amine तो कह रहा है, कि do not react with benzene sulfonyl chloride, इसी लिए, आप primary, secondary, tertiary amine को distinction कर सकते हैं, तो यह N-C-R-T में जो भी दे रखा था, मैंने अपने तरीके से आपको थोड़ा simplify करके समझा दिया, क्या यह बात सबको अच्छे से चमक गई, all good है, ठीक है, done है, done है, ठीक है, मैं हम आपसे बात कर नहीं है, कैसे कर सकते हैं, please tell me, mail कर देना, classes ओरा, at the age, gmail.com पर, जो भी query है, mail कर देना, ठीक है, I will try, और अपना phone number लिख देना, ठीक है, चलो, आगे देखो, Electrophilic Substitution Reaction, एक गाना मैं गाती हूँ, गाना याद नहीं आ रहा, आज हमारे दिल में अजब सी उल्जन है, सामने बैठे सवाल, मन में उल्जन है, तुम मानोगे नी, यह जो सवाल तुम्हें दिख रहा है न, यह आपके NEET का, या आपके JE का, या आपके BORTS का, बहुत हर पेपर का फेवरेट सवाल है, आप इसको PY क्यों कह दो, तुम इसको JE में भी डाल दो, तुम इसको BORTS में भी डाल दो, और मैं तुम्हें प्रूफ दे सकती हूँ, हाना, तुम इसको NEET में डाल दो, हर एक पेपर में सवाल आता है, सुनू, क्या रहा है, अगर आपने एनिलीन ले लिया, पता है, एनिलीन जो होता है न, यह highly activated है, highly activated क्यों है, क्योंकि आपको नजर आ रहे हैं कि यह वही बिंदी effect हमने किया था, कॉमोलिका बिंदी, गोपी बेन, कोकिला बेन बिंदी, यह बेंजीन को इलेक्ट्रॉन देगा, यह इतना activated है, कि अगर आप इसकी reaction ब्रोमीन वाटर के साथ कराओगे, तो ब्रोमीन यहां, यहां, यहां तीनों जगा पे आएगा, क्या बन जाएगा, 246-tri-bromo-anilene, जो कि वाइट कलर का होता है, यह वाइट कलर का PPT होता है, 246-tri-bromo-anilene, बतलब यार, अब प्रॉब्लम हो गई, मेरे को एक ब्रोमीन चाहिए था, मेरे पास तीन-तीन ब्रोमीन आ गए, मेरे को यह पात पसंद नहीं है, मैंने का, तो मैम, यह जो highly activated nature है, एनिलीन की, इसको थोड़ा control करो, हमने कहा, शादी करा दो इसकी, सामने देखो, मालो यह NH2 था, इसके बास बहुत पैसा था, और बहुत दानी था, यह मैंनी हूँ, ठीके यह बहुत पैसे वाला था, बहुत दानी था, देखो, अपने रिष्टदारों को, सासुमा को, मम्मी को, पापा, नहीं सासुमा नहीं, इसकी शादी नहीं हूई थी, फिर हमने का, यार तू इतना, इलेक्ट्रोन दान करा फिरता है, जिसकी वज़े से, तू बहुत रियाक्टिव है, क्यों ना तेरी शादी कराई जाए, फिर हमने इसको शादी के बंधन में बांध दिया, C6, CH3, COO, CO, CH3, पिरिडीन की प्रेजन्स में हमने रियाक्शन कराई, ये पिरिडीन है न, पंडिर जी के तौर पे आए, हमने का, यहां से H निकालो, यहां से Acetic Acid निकाल दो, क्या बन गया, C6, H5, C6, H5, NH, CO, CH3, आप ध्यान से देखना, बाई सब ये कौन है, इसका पती, मैं जेनरलाइज नहीं कर रही बात को, मैं बस ऐसी example दे रही हूँ, ये इसका पती, तो अब ये जो Loan Pair था, पहले जो की 100% Benzine में दिया करते थे Electron, अब ये Benzine में देगा, मैं मना नहीं कर रही हूँ, Benzine में Electron देगा, मगर अब ये अपने पती देव को भी Electron देगा, हमने इसको शादी के बंधन में बांद दिया, बांद दिया, अब हुआ क्या, अपने पती को अगर 100, मालो पहले बेंजीन को 100 दे रहा था, तो अब अपने पती को 20 देगा, बेंजीन को 80 देगा, मतलब अब NH के उपर जो लोन प्यर था, वो डी-लोकलाइज हो गया दूसरी जगाओं पर, तो बेंजीन को नहीं मिल रहा, तो इस तरीके स हमने क्या किया, अनिलीन की रेक्टिविटी को कंट्रोल किया, यह पूरी कहानी इन्होंने इंग्लिश में लिख रखिया, कह रहे, this is done by protecting the NH2 group with acylation with acetic anhydride and then carrying out the desired substitution, तो मेरा अनिलीन, अब इसका नाम देखो, घ्यान से देखना, मेरे पास है CH3-CO-NH2, मतलब यह है amide ethenamide N-phenyl-ethenamide, किसी का नाम है acetanolide, यह नहीं चमकता, नहीं आता, अभी भी मैं अगर इस पे हाथ रख लेती ना, तुम्हें बोलती बताओ, acetanolide का structure तुम्हें नहीं आता, सही कह रही हूँ ना, तुम्हें नहीं आता acetanolide का structure, तो याद रखना, acetanolide मतलब amide, acetic acid के साथ amide बनाना है, aniline का, acetanolide, acetic acid के साथ amide बनाना है, aniline का, acetic acid के साथ, acetic acid के साथ amide बना दो, aniline का, तो क्या बन गया, acetanolide, अब इसके अंदर अगर आप bromine डालोगे, acetic acid की presence में, तो वो एक ही जगा पे जाता, देखो मेरे को para पे गया, मतलब क्योंकि आपने उसकी, हाना, वो जो शक्ती थी, वो थोड़ी कम कर दी, अब आप इसकी hydrolysis कर दो, चाए, acetic medium में, चाए, basic medium में, ये गायब हो जागा, क्या बन जागा, four bromo aniline, ये मैंने अपने तरीके से समझाया, जो की NCRT में दे रखाया, ठीक है, चलो, done, ये भी complete हो गया, अब ध्यान से देखते ह है, point का नाम है, nitration, ठीक है, आप believe नहीं करोगे, इतना प्यारा point है, यहाँ से कितनी बार सवाल पेपर में आया है, nitration क्या होता है, आपको मैं बता देती हूँ, देखो, जब आप, ये पूरा paragraph है, मैंने को पढ़ना है, क्याने, direct nitration of aniline gives oxidation product in addition to the nitro derivative, हुआ क्या, जब आप aniline की oxidation करते है, मैंने क्या बताया, बनलब aniline की nitration करते है, aniline already इतना reactive है, इतना electron rich है, कि अगर आप उसकी nitration करने की कोशिश करें, वो oxidize तक हो जाता है, बड़ा मुश्किल होता है, तो हम क्या कहते है, moreover एक problem होती है, ध्यान से देखो, problem ये होती है, aniline क्या है, benzine पे NH2 अगर आपने acidic medium लिया, तो ये बन जाएगा anilineum आए, भाई सब यहाँ पे हमारा चमकेगा कोमोली का effect, ये देखो, ये थी कौन सी, कौन सी थी, कोकिला बेन, कोकिला बेन effect, समझ रहे हो, कोकिला बेन बिंदी, ये क्या था, electron donating group था, अब ये देख रहे हो, नागिन बिंदी नागिन मतलब ये electron खीचेगा, ये electron withdrawing group है, एक बात बताओ, अगर electron withdrawing group की आप nitrogen कराने पे तुले हुए हो, HNO3, H2SO4 डालोगे, तो don't you think, अब ये incoming group को metaposition पे direct करेगा, इसलिए जब जब आप aniline की nitrogen कराएंगे, ध्यान से देखो, aniline की nitrogen कराओगे, आपको para मिलेगा, मगर इतना सारा percentage meta का भी मिलेगा, ये जो percentage है, ये जेई में 2020 और 21 में इतनी भार पूछे गए, मतलब हर shift में सवाल था, तो मैं बता देती हूँ, सबसे ज़्यादा मिलता है para, फिर मिलता है meta, फिर मिलता है ortho, सबसे ज़्यादा product मिलेगा para nitro aniline, फिर मिलेगा meta nitro aniline, फि level 2% मिलता है, अब ये पूरी की पूरी चीज है, ये ये जो मैंने अभी समझाया, वही यहाँ पर मैंने लिख दिया, फिर कह रहा है मान लो आपको इतना ऐसे nitration नी कराना, तो कोई बात नी, protection कर दो, protection कर दो, मतलब इसकी शादी करा दो, शादी करा दो, एक पती से शादी क तो ये सिंपल है, अब इसका नाम नहीं आता बच्चो को, पैरा नाइट्रो एसिटनलाइड, ये देखो, CH3CO, NH, ये बेंजीन, तो ये एसिटनलाइड था, पैरा पोजिशन पर, नाइट्रो है, पैरा नाइट्रो एसिटनलाइड, सल्फोनेशन भी देख लो, रुको मत, एनिलीन है, एनिलीन में सल्फ्यूरिक असिट डालो, अरे भाईया, पहले एसिट बेस रियाक्शन होगी, एसिट बेस रियाक्शन मतलब NH3 पे प्लस, HSO4 पे माइनस, अब इसको जब आप गरम करेंगे, ध्यान से सुनना, इसको गरम करेंगे, अब ये जो सल्फोनिक तो नीचे आजएगा, SO3 माइनस, उपर आजएगा NH3 पोजिटिव, इसको बोलते है, सल्फा निलिक असिड, ये नहीं बता होता बच्चो को, पेपर में आजए, सल्फा निलिक असिड, तुमको चमकता ही नहीं है, ये होता है, सल्फा निलिक असिड, जो की ज्विटर आइ समझदार बनो भाया, छोटे बच्चे हो, निके निके बच्चे हो, इथने तो बड़े हो ही गए हो, कि मजाक को मजाक की तरह लो, ठीक है, ये देखो, ये बहुत इंपोर्टन है यार, तुम इन पे बाते मत मारो, ये बहुत इंपोर्टन है, ये बहुत इंपोर्टन है, अब देखो कितनी अच्छी बात है, कोई कई इसका नाम लिखके दिखाओ, पता है नाम लिखने में सल्फोनिक असिड हमारा राजाओं का राजा है, बाहू बलियों का बाहू बलिय है, यह वन आएगा, यह टू, थ्री, फोर, अब ये तुपारे ही पेपर में आता है कि सल्फानलिक असेड में कितने कार्बन आटम SP2 हाइब्रडाइजड है सल्फानलिक असेड का कॉमन अमलब आयूपेक नेम बताओ वो नहीं चमकता यार क्योंकि तुमने पड़ी नहीं रखा होता तो यह पड़ोगे तो चीज़े चमकेगी ठीक है और एक चोटी सी चीज दे रखी यह आपका बोर्ट का सवाल है कि जो एनिलीन होता है वो फ्रिडल क्राफ्ट एलकाइलेशन, फ्रिडल क्राफ्ट एसाईलेशन रियक्शन शोर नहीं करता इसका रीजन बता रहेती हूँ यह जो एनिलीन है यह एक अच्छा खासा बेस होता है वेरी गुड बेस ठीक है क्योंकि यह इलेक्ट्रॉन रिच है है तो यह Lewis base की तरह behave करेगा फ्रिडल क्राफ्ट alkylation acylation में जो आप Lewis acid use करते हैं यह हना यह Lewis acid use करते हैं यह RCL के साथ reaction करें उससे पहले ही यह जाके इस पे attack कर देता है तो यह बचता ही नहीं ALCLC तो reaction चलती नहीं आगे due to the salt formation with ammonium chloride the Lewis acid which is used as a catalyst तो आपका Lewis acid ही बेकार हो जाता है जिसकी वज़े से ना तो फ्रिडल क्राफ्ट alkylation होती ना फ्रिडल क्राफ्ट alkylation होती है थी कि है हाँ हाँ मेरे को पता है थी कि चमक गया सबको यहां तक की कहानी all good है clear है चलो अब मेरे को यह देख लो इन से बाहर सवाल है यह करके दिखाओ और यह होंवग है तुम्हारा नाइन पॉइंट क्वेश्चन होंवग है जरूर करना पहले मेरे को यह करके दिखा दो एक मेरे पास है CH3 NH2 CH3 NH2 एक है C पे N पे दो C है सेकेंडरी अमीन है मतलब मेरे पास सेकेंडरी अमी थोड़ा सुन्दर ही लिख देते है चलो अरूर यह लिख के दिखा न जरूरा बेसिक क्यारेक्टर का आंसर दे दो पहला है CH3 NH2 दूसरा है CH3 NHCH3 तीसरा है CH3 NCH3 CH3 चौथा है C6H5 NH2 और पांचवा है C6H5 CH2 NH2 जो तुमने 321 सीखा 321 312 सीखा वो कते ही सिंपल था पेपर में यह तो आते ही है मगर एक अच्छे लेवल का सवाल आते है वो यह है जल्दी से करके दिखाओ बेसिक स्ट्रेंट के ओर्डर में अरेंज कर दो अरेंज इन दे फॉल्विइंगर तुमने धंक से कर दिया धंक से कर दिया तो मैं मान जाओंगी करो पर्स्ट अटेम्ट कम अच्छा गया है तो सिर्फ सेकेंड अटेम्ट को फोकस करें या जई एडवांस पर भी प्लीज बता दीजे अगर तो तुम ट्वेल्थी हो तो पहले सेकेंड अटेम्ट और बोर्ड को फोकस करो करें सबसे घटिया कौन होगा सबसे घटिया यह होगा जिसको अपने इलेक्ट्रॉन पर सासुमा को देने पड़ते हैं सबसे घटिया यह होगा नंबर लिख देते हैं A B C D E तो सबसे घटिया तो D हो जाएगा उसके बाद यह NH2 है और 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 यह सेकेंडरी है यह टर्शरी है और यह है हमारा प्राइमरी मतलब यह क्या है यहां लगा देते हैं अब मुझे बताओ सबसे घटिया तो D होगा सबसे घटिया तो D होगा D के बाद बताई क्या होना चाहिए D के बाद बताओ सबसे बढ़िया कौन साहोना चाहिए मैं हम देखो ये प्राइमरी काफिद है बात बताओ वैसे तो ये भी प्राइमरी है मैं बलब अच्छा इतना हमे समझा गया कि फिर B आना चाहिए फिर C आना चाहिए बस मुझे E का बता दो E कहां आना चाहिए अब देखो मेरी बात बताओ ये NH2 इलेक्ट्रॉन प्यर देना चाहता है मगर ये pH माइनस आई फेक्ट लगाएगा सब खीचेगा आंदे आंदे, इलेक्ट्रॉन आंदे, ऐसे खीच रहा है हाना वो tug of war नहीं होता ऐसे खीच रहा है जब ये इससे खीचेगा ये NH2 ना चाहते हुए भी इलेक्ट्रॉन प्यर देनी पाएगा तो बेकार है, भले ना प्राइमरी हो मगर है घटी है क्योंकि बेंजीन का माइदे साइफेक्ट लग रहा है तो होना चाहिए ये D, E, C, A, B A, B, C, E, D आएगा अर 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 अच्छा एक सेकिंड एक सेकिंड, एक सेकिंड मेरेको एक्वास सॉल्यूशन में लिखना था ना एक सेकिंड, वन मोर थिंग रूख जो एक्वास सॉल्यूशन में लिखना था ना एक्वास सॉल्यूशन में हमने क्या किया था 2, 1, 3 आना चाहिए तो पहले B आएगा, my bad फिर आएगा A, अब चेक कर लो B, A, C, E, D आना चाहिए पहले सेकेंडरी आएगा फिर CH3, NH2 आएगा फिर Tertiary आना चाहिए फिर E आना चाहिए फिर E आना चाहिए ये सही है D, E, D, E, B, C, A नहीं आएगा D, E, B, C, A नहीं आएगा 3, 1, 2 आएगा अरे भाईया basic strength जब तक given ना हो हाना, जब तक gaseous state given नहीं होगी gaseous state given नहीं होगी तो gase को नहीं consider करेंगे सब हम aqueous मान के चलेंगे we will consider all of them to be there in aqueous phase चमग गया समझ गए कौन है ये संचिता संचिता समझ गए देखो अगर aqueous नहीं भी बोला तो भी आपको मान के चलना aqueous क्योंकि base का मतलब है पानी में ये जो PKB values भी दे रखे होते हैं सब पानी में given है अगर gaseous लिखा होगा तभी gaseous में लिखोगे अगर नहीं लिखा तो aqueous मान के चलोगे ठीक है aqueous मान के चलोगे तो तब तक एक काम करिए एक मैंने कराया सवाल ये दोनों सवाल homework करोगे ये नहीं बनेंगे पेपर में सही बता रही हूँ इन दोनों को homework question के तोर पे करोगे ये दोनों super important है ये करो ना करो वो super important है चलो अब हम एक बार अपनी file save कर लेते हैं फिर हम अपने आखिरी topic पर आएंगे और भाई सहाब कौन से 40 pages हमारे complete हो चुके है last के 10 pages हमारे बचे है है ना we are left with अच्छा 7 बच के 8 minute हो गए है आज जल्दी खतम हो जाएगा क्या session छोटा chapter था मैंने तुमें काई था last के 10 pages बचे है इन 10 pages को भी निप्ता लेते हैं तभी मज़े करेंगे हम और ये तो मैं देखो तुमें मस तरीके से सिखाऊंगे तुमें NCRT की tension नहीं लेनी है पहले मज़े को बताओ समझ आ रहा है सब कुछ किसी को कोई doubt हो मैं निकी निकी चीजे हैं ये तो हाँ ये निकी निकी चीजे हैं ना यही paper में बड़ी बन के haunt करती है ठीक है अगर gaseous दिया हो तो y maximum c होगा ना अगर gaseous दिया होगा तो सबसे ज़्यादा होगा tertiary का फिर होगा secondary का फिर होगा primary का सबसे last होगा aniline का ठीक है d and f block कब होगा d and f block समय आने पर होगा अभी organic करो पहले कल bio molecules करते है फिर फिजिकल करें के last में inorganic कराऊगी ठीक है चलो और कोई डाउट है तो भूछ लो बोट के second attempt के लिए time कैसे manage करें एक planner आपके साथ share किया था पूरा time table आपके साथ share किया है उस वाले channel पे तो वहाँ से download करो पूरे के पूरे pdf को अपने room पे चिपका लो उसके according आगे बढ़ता जाओ chapters आप अपनी मर्जी से आगे पीछे कर सकते हो if you are not following the booster batch तो आप chapter यह किसी भी और teacher को follow कर रहे हो institute जा रहे हो that is okay planner को अपने according थोड़ा सा shift कर लो chapters change कर लो अगर तुम चाहते हो अदरवाइस वही planner को follow करो best हो जाएगा टेक है चलो so यहां तक की कहानी complete हो जाती है अब हम अपने एक अगले topic पे आ जाते हैं हमारे topic का नाम है Dysonium salt मेरी बात सुनो आपके board exams के लिए के वाल इसी का resonance structure आपके paper में पूछा गया है यह board का question है देखो हमने पड़ा हमारे पास है Aniline शुरू से start करते हैं मेरे पास है Benzene Benzene के अंदर मैंने concentrated HNO3 डाला concentrated H2SO4 डाला मेरे पास क्या बन गया Nitro Benzene Nitro Benzene में मैंने Tin HCl डाला या फिर FeHCl डाला या फिर Hydrogen डाला NIPT PD की presence में मेरे ख्याल से सबको ये कहानी समझ रही है क्या बन जाएगा Aniline Aniline के अंदर मैंने डाला NaNO2 मैंने डाला HCl 0 to 5 degree C में reaction हो रही है मेरे पास क्या बन गया Benzene Dizonium Cloride अब मैंने आपको थोड़ी देर पहले सिखाया अगर आप R N2 plus Cl minus बनाओगे ये इतना अंस्टेबल होता है कि फटाक से तूड़ जाता है Reaction ही नहीं हो पाती फटाक से तूड़ जाता है क्योंकि N2 group निकल जाता है मगर यहाँ पर Still कुछ देर के लिए मनलब temperature भले मुझे बहुत कम maintain करना पड़ता है But still कुछ समय के लिए ये exist करता है क्यों exist करता है क्योंकि बड़े ध्याद से देखना ये जो आपका Benzene Dysonium Chloride देखो Primary Aromatic Amines Forms Arane Dysonium Salt Which are stable For a very short time In the solution At low temperature 0 to 5 degree C के लिए 0 to 5 degree C तक ये Stable होता है थोड़े time के लिए क्यों? क्योंकि अब आपकी जो Benzene है Stabilize करने में काम आती है ये बन गया और यहाँ पर आगया Positive उसके बाद ये इदर जाएगा इसका पूरा का पूरा Resonating Structure आपके Paper में Draw करने को आता है फिर ये इदर जाएगा जब ये इदर जाएगा क्या बन जाएगा? ये इदर ये इदर यहाँ पर क्या होगया? Double Bond N यहाँ Double Bond N Minus Plus यहाँ पर आपके पास Plus है फिर ये इदर आएगा ये इदर आएगा मेरे पास क्या बन गया? ये इदर, ये इदर ये इदर N Triple Bond N पे Plus तो आपको दिखिया आपका Benzene Dysonium Chloride क्योंकि इसलिए थोड़ी दर के लिए एग्जिस्ट कर देता है देखो इन्होंने इस वाले Bond को लिया मैंने उस वाले Bond को लिया One and the Same Thing उसमें कोई टेंशन नहीं है चलो ठीक है माम ये Benzene Dysonium Chloride देखो C6H5NH2 ले लिया NaNo2HCl की प्रेसंस में 0 to 5 degree C पे reaction कर रहे C6H5NH2 plus Cl minus NaCl और पानी ये आ गया मैं एक बाहर बताओ इसकी कुछ physical property से सवाल आ सकता है आ सकता है देखो कैना जो आपके पास Benzene Dysonium Chloride है It is a colorless crystalline solid Crystalline है आपको दिख रहा है Charges है इस पे colorless है It is readily soluble in water and is stable in cold but reacts with water when warmed अगर इसको थंडे पानी के साथ रखो तो पानी में soluble है मगर गरम पानी के साथ माड़ा जा गरम पानी भी ले लो जैसे जिससे गागल करते है उतना गरम पानी भी ले लो तो ये reaction कर जाएगा It decompose easily in dry state Dry state में decompose हो जाता है Benzene Dysonium Fluoroborate इस पानी में insoluble और वो room temperature पे stable होता है देखो क्या लिखा है Benzene Dysonium Fluoroborate पानी में insoluble होता है और वो room temperature पे stable होता है अब यही छोटी सी बात में तो मैं 5 मिनिट में इसके बारे में थोड़ा सा गाइड करूँगी यह छोटा सा डबा माक कर लो अभी I will guide you देखो अब क्या-क्या reactions होती है ध्यान सा समझते है यह मेरे पास है Benzene Dysonium Chloride आपने इसकी reaction कराई copper के salt के साथ Cu2, Cl2, HCl के साथ या फिर आप इसकी reaction करा रहे है Cu2, Br2, HBr के साथ यह दोनों कई books में Cu, Cl भी लिखा होता है Cu, Cl की reaction आप HCl के साथ करा रहे है या फिर आप Cu, Cl की साथ reaction करा रहे है KCN की presence में कुछ नहीं होगा N2 प्लस एक अच्छा living group है यहाँ chlorine आ जाएगा यहाँ bromine आ जाएगा यहाँ पर once again chlorine आ जाएगा यहाँ पर once again Cn आ जाएगा इस reaction को देखो आगे continue करते है अगर इन्होंने दे रखा होता Hydrolysis Hydrolysis करके आप क्या बना दोगे Amide यही reaction फिर आपको दे दी जाएगी कि आप इसके अंदर RCONH2 के अंदर डालो CHCl3 ठीक है KOH की presence में क्या आपको समझा रहे है Aniline बन जाएगा क्या आपको समझा रहे है यह Aniline बन गया अच्छा BR2 डालो KOH की presence में Hoffman Bromamide Degradation कराने थी BR2 डालो KOH की presence में Hoffman Bromamide Degradation Aniline बन गया समझ रहे हो तो वो ऐसे आगे reaction को हो सकता उसका मन करे कहें नहीं नहीं हम तो Hydrogen Palladium डालेंगे तो आपको चमक रहे Reduction हो जाएगी CH2 and NH2 यही Convergence लिनी को तो कहते है और क्या होते है Convergence यही तो है Convergence समझ गए तो कह रहे है अगर आप Salt यूज कर रहे हैं Acid के साथ The reaction is known as Sand Mayor reaction Confuse मत हो जाए करो Sand Mayor और Gator Man reaction में Sand Mayor reaction में Salt यूज करते है हाला कि अगर आप केवल Copper को HCL के साथ या Copper को HBR के साथ यूज कर रहे है इस reaction को बोलते है Gator Man reaction ठीक है अगर Salt यूज करोगे रट्टा मानने का तरीका बता हूँ मैं लग रट्टा क्या जिन बच्चों को confusion होता है कि कौन सा क्या नेम reaction है Sand Mayor S से स्टार्ट हो रहा है S A N D तो आप इसका नाम रग दो S A L T Salt यूज करोगे तो Sand Mayor Simple Copper Acid Metal और Acid यूज करोगे तो reaction का नाम है Gator Man reaction चमंग गया आगे देखो क्या रहे है मान लो यही मेरे पास N2 प्लस CL माइनस है ठीक है ना यहां लिख देती हूँ Copper use करो HCL की presence में Copper use करो HBR की presence में कोई tension लेने की जरूरत नहीं है यहाँ chloro benzene आ जाएगा यहाँ bromo benzene आ जाएगा फिर वो क्या रहा आप KI use करो कोई tension की बात नहीं है IDO benzene आ जाएगा BF4 के साथ यह सबसे important reaction है bulb बना लो यहाँ पर यह बहुत important है तो पहले बनेगा N2 positive BF4 minus और यही था N2 positive BF4 minus यही था अगर अब आपने इसको थोड़ा सा भी गरम किया थोड़ा सा भी गरम किया तो यह बनाएगा fluorobenzene DF3 निकलेगा N2 निकलेगा यही यहाँ पर लिखा हुआ था देखो क्या रहा है benzene disonium fluoroborate is water insoluble यह पानी में insoluble होता है और यह stable होता है room temperature पे इसलिए जब भी हम maximum reactions करते है आप खुद देखना है NCRT में examples में fluoroborate बनाकर reactions की जाती है यह spam करना बंद कर दो तुम्हें लग रहा है ना मैं spam का answer दोगी मैं बिल्कुल नहीं दोगी ठीक है नहीं मिलेगा answer spamming करोगे तो यह हो गया अब वो कह रहा है इस N2 प्लस BF4- के अंदर आप NaNO2 डाल दो आप एक काम करो इसके अंदर simple NaNO2 इसको simple गरम करोगे फ्लोरो बेंजीन बनेगा इसके अंदर वापिस से NaNO2 डाल दोगे तो नाइट्रो बेंजीन आ जागा वापिस से NaNO2 डाल दो कहां गया वापिस से यह देखो N2 प्लस BF- N2 प्लस BF- को गरम करोगे यह बन जाएगा N2 प्लस BF- के अंदर NaNO2 डाल दोगे तो नाइट्रो बेंजीन बन जाएगा और देखो अगर आपने इसी बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड के अंदर फॉर एक्जाम्पल यह था N2 प्लस C- आप इसके अंदर लेटस से पानी डाल दोगे पानी डाल दोगे तो कुछ नी होगा OH आजाएगा सिर्फ वार्म भी कर दोगे ना अगर पानी डाल के वार्म कर दोगे तो फिनोल आजाएगा आप इस बेंजीन पे N2 प्लस C- के अंदर लेटस से शराब डाल दो शराब शराब मतलब एथनोल ETOH आपका मन करें आप इसके अंदर H3PO2 डाल दो ये कुछ नी करेगा सिंपल बेंजीन में कनवर्ट हो जाएगा H3PO2 डाल दो एसिटीक असिट डाल दो एथनोल सॉरी एसिटीक असिट बोल देगा एथनोल डाल दो दिख्या ये सिंपल आपको इसमें बेंजीन में कनवर्ट करके देदेगा पानी डाल दोगे OH में आ जाएगा तो जितने भी हमने बेंजीन, डाइजोनियम, क्लोराइड की रियक्शन सी सारी एक ही जगा पे कर ली ठीक है सारी एक जगा पे कर ली अब मैं लास्ट की दो रियक्शन करा रही हूँ ये लास्ट येर जेई और नीट के पेपर में इनका बहुत जादा बोल बाला था मान लो मेरे पास है N, ट्रिपल बॉर्ड N पे पॉजिटिव, सी यल माइनस आप रियक्शन इसकी करा रहे हैं फिनोल के साथ ये इदर गया, ये इदर गया, ये इदर गया ये इस पे अटाक मारेगा, ये इस पे अटाक मारेगा मेरे पास क्या बन जाएगा ये N, डबल बॉर्ड N ठीक है, मेरे पास आएगा N, डबल बॉर्ड N, ये इदर, ये इदर यहां आजाएगा double bond OH dot dot पे positive यहां का H जाएगा यह इधर जाएगा यह इधर जाएगा यह इधर जाएगा यह इधर जाएगा overall मैं product लिख देती हूँ N double bond N और यहां पर आजाएगा phenol यह जो बनता है यह dye है यह देखो phenol लिखना सीखो phenol के case में O O आ रहा है orange color की dye आती है इसको बोलते है para hydroxy azobenzine यह देखो यह है azobenzine यह पूरा azobenzine है इसके para position पे hydroxy है यह देखो para amino azobenzine यह para position पे amino है अब देखो अगर आपने यही reaction ठीक है N2 plus Cl minus की reaction कराई aniline के साथ किसके साथ reaction करानी है aniline तो कुछ नहीं करना इसके para position पे यह चिपका देना यहां से NH2 लगे रहन देना क्या बन जाएगा N double bond N यहां पर C6H5 NH2 aniline yellow color का होता है देखो ani aniline aniline से yellow color याद आना चाहिए phenol orange color aniline yellow color phenol orange color aniline yellow color इन reactions को बोलते हैं coupling reactions यह था हमारा पूरा का पूरा chapter सब कुछ कराया एक भी चीज नहीं छोड़ी देख लो एक यह है क्या रहा 4-nitrotolein इन्होंने तो जो भी लिख रखा है अब हम करते हैं tolein मतलब CH3 4 पे nitrotolein है क्या रहा इसको convert करो 2-bromo benzoic acid किसमें convert करना है benzoic acid और 2-position पे bromo लगाना है मैंने का मैं क्या करे 2-bromo benzoic acid मैं सोच रू करे तो करे क्या देखो मेरे को last में इतना समझ आ रहा है मैं हम CH3 की oxidation कर देंगे COH आ जाएगा मगर मैं इस NO2 को हटा कर bromine लाना है फिर मैंने का NO2 को कैसे हटाएंगे कैसे हटाएंगे दिमाग लगाया मैंने का मैं एक बात बताओ अगर आप अगर आप इसके अंदर tin HCl डाल दो या Fe HCl डाल दो reduction करोगे तो अनिलीन आ जाएगा मैंने का आ जाएगा फिर आपने का मैं इसके अंदर benzine, disonium, chloride बनाया जा सकता देखो ये process तुमको चमकना चाहिए अगर ये process दीरे-दीरे करके चमक रहा ना process चमक रहा तो मज़ा आ जाएगा मैंने का मैं एक बात बताओ अब अगर मैं इसको हटाओंगी तो मतलब मेरा BR पैरा पे आएगा ना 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 मुझे BR पते किस पर चाहिए मुझे BR चाहिए यहाँ मतलब इस ग्रूप के मैटा पे मैंने का एक मिनट आप एक काम करो आप पहले इसी ग्रूप की bromimination कराओ जब आपने इस ग्रूप की bromimination कराई तो नाइट्रो ग्रूप क्या है देखो CH3 चाहेगा कि यहाँ पे आए यहाँ पे आए नाइट्रो चाहेगा कि मेरे मैटा पे आए तो मैंने का यार यह बड़ी है bromine इदर आ गया NO2 इदर आ गया यह bestum best है यह bestum best हो गया मैंने का इसको गोली मारो पहले यह नहीं कराना पहले यही कराएंगे फिर मैंने का मैं अब क्या करें मेरे पास यह आगे मैंने का मैं NO2 को हटाना है तो आप टिन रिड़क्शन कर दो SNHCl यहाँ पे BR तो था ही था यह बड़िया हो गया फिर मैंने का आप NANO2 HCl डाल दो आप NANO2 HCl डाल दो 0 to 5 degree C पे यह भी बड़िया हो गया अरे भाया फिर मैंने का आप एक काम करो H3PO2 डाल दो H3PO2 डाल दो के तो नीचे वाला गायब हो जाएगा यह CH3BR फिर मैंने का यार एक काम करो KMNO4 डाल के हीट कर दो हो गया तो कन्वर्जन से घबराना नहीं होता ठीक है कन्वर्जन से घबराना नहीं है स्टेप बाइ स्टेप करोगे अपने आप कन्वर्जन क्लियर हो जाएगी चलो यह दोनों सवाल कर लेते हैं फिर मैं आपको होमबक मार्ग कर देती हूँ करो फ्री मिथाईल एनिलीन फ्री पे मिथाईल है एनिलीन 1,2,3 पे मिथाईल है कहार है इसको कन्वर्ट करो फ्री नाե՟्रो टॉलवीन फ्री पे नाइट्रो है टॉलवीन बताओ सोचो का कैसे कन्वर्जन करेंगे सब दिमाग लगाना कोई टेंशन नहीं लेनी है करो क्या कह रहे हो स्टार्टिंग में केमनोफोर डाल सकते हैं यहां पर यहां पर केमनोफोर डाल दोगे देखो स्टार्टिंग में केमनोफोर डालने से होगा क्या ये तुम्हारा CUH में convert हो जाएगा ये भी electron withdrawing group बन जाएगा ये भी electron withdrawing group बनेगा तो फिर bromine का आना बड़ा मुश्किल हो जाएगा तो पहले bromine को ले आ उसके बाद के aminophore डालना होते हैं समझ गए आयूशी मित्तल क्लियर है बच्छे आपको अंजी बताओ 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 अब इसका अंसर बता दो देखते हैं कौन-कौन दिमाग लगा के इसका अंसर देगा थ्री-methyl-toleween मतलब थ्री-methyl-aniline को थ्री-nitrotoleween में convert करना है मैं सोचरू करू तो करू क्या सोचो मेरे को कुछ ऐसे समझ आ रहे हैं CH3 तो है ही है क्या तुम्हें यह लग रहे है मैं एक बार NaNo2HCl डालो तो क्या बन जाएगा अच्छा क्या तुम यह डाल सकते हो NaNo2HCl डाल दिया तो N2 प्लस Cl माइनस आ जाएगा और यह तो है ही है फिर क्या मैं यहाँ पे HbF4 डाल दू HbF4 डालते ही मुझे याद आ रहे है N2 प्लस BF4 माइनस बनेगा और CH3 तो है ही है फिर क्या याद आ रहे है कि मैं इसके अंदर हम NaNo2 डाल सकते हैं यही नहीं किया था किदर गया यही नहीं किया NaNo2 डाल के हीट कर दो N2 प्लस BF4 माइनस जो था जो तुम्हारा N2 प्लस BF4 माइनस था NaNo2 डाल दो तो यहाँ पे सीधर नाइट्रो बेंसीन आ जाएगा आया चमका चमक गया सबको HNO3 डालने से क्या जाएगा बताना HNO3 डालोगे अभी-भी कराया था HNO3 डालोगे तो यह अनिलीन जो है न तुमारा अनिलीन आयन में कनवर्ट हो जाएगा बिकार हो जाएगा प्रॉसेस चलो अब एक और अगला सवाल लास्ट सवाल कर लो अनिलीन Aniline को convert करना है 1-3-5-3-bromobenzene वह सब समझ के करना 1-3-5 1-2-3-4-5 1-3-5-3-bromobenzene में दिमाग लगा के करो दिमाग लगा के करो यह तो बहुती simple है बता दो क्या तुमको चमक रहा है मैम पहले Aniline की Bromination करा दो Aniline में Bromine Water डालो तो यह बनेगा यहाँ पे NH2 2-4-6-3-bromobenzene 2-4 उल्टा होगे न तो तुमें काम करो पहले 2-4-6-3-bromobenzene बना दो उपर लिख देते हैं यह Aniline तो था ही था 2-4-6-3-bromobenzene उसके बाद तुम NaNo2HCl डाल दो NaNo2HCl डाल दो तो क्या बन जाएगा N2 plus Cl minus 1-BR यहाँ है 1-BR यहाँ है 1-BR यहाँ कुछ नहीं फिर तो शराब डाल दो Ethanol Ethanol डालने से यह हट जाएगा आगे 135 tribromobenzene चमक गया bromin water डालने से 246 tribromobenzene बनेगा उसके आगे भी तो करोगे ठीक है मैं नाइट्रेशन नहीं कर सकते क्या डारेक्ट फिर्स्ट पार्ट में किसमें कहां गया हमारा फिर्सट पार्ट यह था ना क्या कहा रहो इसके अंदर नाइट्रेशन करदो 3 एक acid है ये एक base है तो ये इसको सीधा NH3 positive में convert कर देगा तो जो reaction तुम कराने गए थे वो बिकार हो जाएगी ना reaction होगी नहीं इसलिए nitration करना avoid करते हैं Nitration जान बूच के नहीं करनी होती है हमेशा ठीक है चलो chemistry तो हो जाएगी English का क्या मैं आप मैं English तो नहीं पढ़ा सकती है ठीक है ना तो English कुछ से पढ़ना सीखे चलो अब मैं कुछ कुछ सवाल मार्क कर रही हूँ जो तुम्हें 100% करने हैं this is one question this is one question this is one question given chemical test to distinguish between following pair methylamine dimethylamine secondary and tertiary amine का सवाल आता है aniline and n-methyl aniline आता है aniline and benzylamine आ सकता है account for the following pk of aniline ये तो तुम कर लोगे ethylamine is soluble in water whereas aniline is not ये करोगे आप ये भी करोगे although amino acid is orthopara ये तो करोगे ही करोगे ये paper में सवाल आता है aniline does not undergo frittle ये मैंने करा दिया है ये मैंने सब करा दिये है I have done all these questions but still I want you to go through in case of the following pkb values ये घटिया घटिया ये करोगे pkb values का ये करोगे ये सबसे important खतरनाक सवाल है तुमें paper में paratolvidine क्या होता है समझता ही नहीं है चमकता ही नहीं है बच्चों को basic strength ये तो बहुत ही simple है तुम कर लोगे boiling point का order करोगे solubility in water ये तो कर लोगे आज ही NCRT की theory में ही हमने किया we have done all these things in theory conversion सारी करनी है ठीक है conversion सारी करनी है ये coupling reaction paper में generally आती है diazotization आती है acylation paper में आती है conversion सारी करनी है ये करोगे ये घटिया है simple सा सवाल है ये करोगे ये करोगे ये अच्छा सवाल है sixth question का last part important है यहाँ पर बच्चे confused होते हैं ये करोगे ये पूरा करोगे ये तुमको आता है ये करोगे ये तुमसे बन ये करोगे पूरी reaction लिखना पूरी आधी लिखके नहीं आओगे पूरी reaction लिखोगे ये असान है ये असान है ये करोगे ये कर लोगे ये simple है ये तुमने कर लिया ये सारा अगर तुम NCRT के questions भी ढंग से कर रहे हो न तो तुमें समझ आएगा कि आदे जादा questions तुम मैं मने class में ही discuss कि मैंने literally बहुत सारे questions class में तुम्हार साथ कर लिए तुमें एक बर go through करना यू विल फील कि हाँ मैं maximum तो class में ही हो गया ठीक है चलो जैशिर राम हाँ जी प्लीज सी दे मैसेज हाँ मैं मैं मैसेज देख रही हूँ बता दो बुनियाद सीरीज इस सफिशेंट NCRT मैंला मेरे ख्याल सा इस से best NCRT तुमने कभी पढ़ी नी होगी फोकस कराएं हर एक को होता है कि चलो आयू पेक सिखा दो आयू पेक सिखा दो पेपर में आते हैं कॉमन नेम तुम फस जाते हो तो मेरी पूरी कोशिश रही है कि थ्रू आउट सीरीज या थ्रू आउट दिस सेशन औलसो अगर धंग से NCRT करके जा रहे हो और उसके बाद NCRT के जो solutions है उनकी तुम खुद से लिख के practice कर रहे हो या at least conversion कुद से कर रहे हो chemistry के paper में तुम मचा दोगे मुझे नहीं पता English और Maths और Physical Education का क्या होगा तहरा वो तो जब classes होंगी तो पता चलेगा chemistry के paper में तुम मचा दोगे अगर तुमने ढंग से बुनियाद सीरीज को follow किया this is my assurance to you ठीक है so that was it for today's session from my side ठीक है अब वैसे तो कल का session में schedule कर रही हूँ कल का session ग्यारा बजे होगा but fingers crossed एक बार मेरा तोड़ा सा न यह तब यह थीक हो जाए उसके बाद ही session लूँगी तो दवाई का के सहूँगी ता कि कल बढ़िया तरीके से class ले लू ठीक है चलो so that is it from my side अब जिन भी बच्चों को session अच्छा लगा है make sure आप session को like जरूर करियेगा share it with all your friends ठीक है and subscribe to the channel अगर अभी तक नहीं किया we are very very close to हना 10 औरे 9.99 वा तो जल्दी से हना वो कौन से last के बच्चे हैं जो अभी तक नहीं subscribe करे हैं तो फटा फट से subscribe कर लो आज ही आज 10 के VCNs तो हमारे साथ जुड़ जाने चाहिए फिर अगला target हम एक और लेंगे तो जैसी session खतम होता है आई विल अपलोड दे एंटायर PDF अप पर अप पर जिनको नहीं पता बता देती हूँ कैसे जाना है आप Vora Classes VC की अप डाउनलोड करेंगे फोन में उसके बाद आप Free Courses में जाएंगे Once you go to Free Courses उसके बाद बुनियाद करके एक फोल्डर आ रहा होगा उसके अंदर दो सब सेक्शन है Class 12th है Class 11th है Class 11th में आपको 11th के सारे notes मिल जाएंगे 12th में 12th के सारे notes में डालती जारी हूँ तो follow this and you will be able to get all the notes as well ठीक है बुनियाद on top हां जी चलिए So thank you so much अब हम मिलेंगे अगले सेक्शन में Take care, bye bye चालो